वेरी गुड आफ्टरनून क्लास, जय हिंद जी, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ सब लोग बहुत बढ़िया और बहुत जबरदस्त होंगे। एक बार जल्दी से बता दीजिएगा ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या, हम लोग लाइव हैं? I think अब हम लोग लाइव आ चुके होंगे। एक बार जल्दी से मैं भी देख लेता हूँ क्या हम लोग लाइव आ चुके हैं। बिल्कुल जी, हम लोग लाइव हैं अभी। और बताओ क्या हाल चाल है, बहुत दिन बाद हमारी मुलाकात Examo चैनल पर हो रही है। एक बार जल्दी से बता दीजिएगा। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग, हेलो जी। एक बार फटाफट सारे बच्चे जो है सेशन को शेयर कर दो जल्दी से, जल्दी से एक बार सारे बच्चे जो है सेशन को शेयर कर दें। आज हम Static GK की ताबड़तोड़ जो है क्लास करने वाले हैं। चलो जी, धीरे धीरे करके बच्चों को पता लगेगा कि आज जो है क्लास हो भी रही है नहीं हो रही है, क्योंकि ऑलमोस्ट हम बहुत महीनों से जो है Examo पे क्लास नहीं ले रहे हैं। ठीक है, एक बार जल्दी सारे बच्चे क्लास को फटाफट से एक बार शेयर कर दें ताकि सब लोग ज्वाइन कर लें। ठीक है, आज हम लोग करने वाले हैं क्लास एकदम मज़ेदार। ठीक है, क्या चीज़ हुआ पता नहीं चला, पटाखा सर आया है। ठीक है, ओके, गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून सर। कंप्यूटर की क्लास कल गई, जल्दी ही लगानी शुरू कर दें कंप्यूटर की क्लास। गुड आफ्टरनून जी, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून। चलो जय हिंद जी, good morning, good morning, good afternoon. सारे बच्चे आ जाओ जल्दी से। आज Static GK की ना ताबड़तोड़ क्लास करेंगे हम लोग। देखो Static GK हमेशा से पता है यार, एक खतरनाक सा सब्जेक्ट ऐसा लगता है जिससे ssc कुछ भी सवाल पूछ रहा है। तो आज उन सब सवालों पे नजर डालेंगे जो सवाल ssc ने अभी रिसेंट के Examo में जो पूछे हैं, उन सवालों को देखेंगे कि सवाल किस तरीके से आ रहे हैं। इस क्लास का फायदा क्या होगा? इस क्लास का फायदा तुम्हें ये होगा कि इस क्लास से आप सब लोगों को ये पता चल जाएगा कि Static GK में आपको क्या करना चाहिए। ऑलमोस्ट जितने अच्छे टॉपिक हैं वो सारे आज की क्लास मैंने शामिल किए हैं, तो उन पे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। डिस्कशन क्लास नहीं है, क्वेश्चन क्लास है, प्रैक्टिस क्लास है। तो डिस्कशन क्लास हम लोग धीरे धीरे डिस्कशन पे भी आ जाएंगे, एक एक टॉपिक को लेकर हम लोग बात करेंगे। लेकिन फिलहाल जो आज की क्लास है वो एक मैराथन क्लास है, क्वेश्चन क्लास है और बहुत अच्छे अच्छे सवाल एक क्लास के अंदर हम लोग सारे सवाल कर लेंगे। ठीक है, अभी से कितना पढ़ें, कैसे पढ़ें, क्या क्या पढ़ना है। गुड आफ्टरनून जी। देखो हमें बहुत सारी चीजें करनी होती है। जब भी मैं आपको कहता हूं कि एग्जाम से पहले Static GK में क्या करें, तो मैंने आपको एक टेलीग्राम में 40 टॉपिक की एक लिस्ट शेयर की थी। उस लिस्ट के जितने टॉपिक हैं, अगर आप उन टॉपिक को भी देखोगे ना, तो जो इससे प्री का एग्जाम हुआ था, स्टेनो का एग्जाम हुआ था, सीपीओ का एग्जाम, उन टॉपिक से सारे क्वेश्चन स्टैटिक के आ रहे थे। ठीक है, नो डाउट कुछ एक टॉपिक ज्यादा मजेदार तरीके से पूछ लेते हैं। चलिए शुरुआत करें। एक बार सारे बच्चे ताबड़तोड़ तरीके से कहें हम तैयार हैं, और आज का सेशन हम जबरदस्त तरीके से एकदम आंसर करेंगे।
जितने लोग तैयारी कर रहे हैं, जैसे भी अब तक तैयारी रही है, आप लोगों को आज के क्वेश्चन जो है अच्छे तरीके से आंसर लगाने हैं। जितना सवाल पूछ रहा है कोशिश करें हर सवाल हम लोग करें, सही गलत की आज ज्यादा उम्मीदें मत करना, बस आंसर लगाने की कोशिश करना और जो सवाल नया मिलता है उसको वहीं पे नोट कर लेना। क्लास की पीडीएफ आफ्टर the class आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, Examo पे भी और मेरे वाले टेलीग्राम चैनल पे भी क्लास की पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी। चलें शुरुआत करें फटाफट से, ठीक है। गुड आफ्टरनून सभी को, गुड आफ्टरनून जी सभी को गुड आफ्टरनून। और भैया सेशन को ना शेयर करना है दबा के, ठीक है, और आंसर भी करना है दबा के, एकदम मजे से तसल्ली से आज हम सेशन करने वाले हैं। चलिए तो सेशन की शुरुआत करते हैं। एक बार सारे लोग तैयार हो जाओ कि हाँ आज हम एक जबरदस्त सेशन करने वाले हैं। एकदम डेढ़ दो घंटे का सेशन रहेगा, कोशिश करूंगा दो घंटे के आसपास का सेशन रखूं, इससे ज्यादा नहीं रखूंगा, ठीक है। डेढ़ घंटे या दो घंटे के बीच में रखेंगे और एकदम जान लगाएंगे। एक डेढ़ घंटा ना कुछ नहीं सोचना, इस डेढ़ घंटा सिर्फ आप और मैं और ये क्वेश्चन, इसमें ही खो जाना है और तगड़े तरीके से आंसर करना है, ठीक है। शुरुआत करें, ठीक है। भाई अर्जुन बैच में कौन कौन है? मैं भी अर्जुन बैच में हूं, ठीक है सर जी, मैं अभी आपको याद करता। ओके चलिए फिर शुरुआत करें, शुरुआत करें भाई आज के सेशन की। चलिए तो शुरुआत करते हैं फटाफट से। आज का सेशन जो है हम शुरुआत और मिक्स टॉपिक आएंगे, तसल्ली से करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने ये रहा, बड़े ध्यान से पढ़िएगा और मैं हर एक के सामने याद रखना पूरी सीरीज के अंदर जो क्वेश्चन आए हैं, अगर वो क्वेश्चन आसान है तो नंबर लिखूंगा प्लस, और अगर वो क्वेश्चन ऐसा लगता है कि एग्जाम में हम गलत करेंगे वो नेगेटिव, तो आप अपने आप को डिफाइन कर लेना कि ये क्वेश्चन आप कर पा रहे नहीं कर पा रहे। पहला सवाल, the largest dam in India Hirakud dam is build on which of the following river. Sir पहला क्वेश्चन cgl में आया, बड़ा आसान सवाल आया कि हीराकुंड डैम किस नदी पर है, बिना सोचे मैंने आंसर लगाया और महानदी होगा करेक्ट आंसर। लेकिन हो सकता है पेपर में सवाल ये पूछ ले हीराकुंड डैम की कुल लंबाई कितनी है, पच्चीस पॉइंट ठीक है छह या दो किलोमीटर के आसपास हमें देखने को मिलता है। और ये क्वेश्चन एकदम से आसान है, यानी अगर ssc में सवाल आ रहा है तो 90% बच्चे जो है ये सवाल करके आएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लिया जाए, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल आता है, इनमें से कौन सा डैम जो है is located on Madhya Pradesh, कि ये डैम जो है मध्य प्रदेश के अंदर लोकेटेड है। आपके सामने डैम लिखेंगे तावा, उजनी, कोयना, ईसापुर। सर जब ये सवाल मैंने एग्जाम में देखा तो ये सवाल देखने में लग रहा है कि टफर साइड पे है, लेकिन इतना भी टफ नहीं है। जल्दी से लगाओ, करेक्ट आंसर क्या रहेगा, फटाफट से लगाइएगा। दूसरा सवाल आप लोगों के सामने आ गया है, ये क्लास किसके बारे में? ये क्लास सिर्फ Static GK के बारे में, जो क्वेश्चन सीधा रटने वाले होते हैं उसी को स्टैटिक बोलते हैं। आंसर लगाओ। सवाल दूसरा आ गया, बहुत बढ़िया। तावा आ चुका है एक मेरे पास, भास्कर बहुत बढ़िया, उजनी ठीक है। चलिए तो करेक्ट आंसर देखते हैं भाई, मध्य प्रदेश के अंदर करेक्ट आंसर है तावा। चलिए भाई पहला सवाल, ये सवाल मुझे लगा कि पेपर में गलती होने के चांसेस हैं तो मैं इसके ऊपर लिख रहा हूं नेगेटिव। जब पेपर में आया होगा तो मैं भी गलत सही हो सकता है, ठीक है। लेकिन बाकी नदियों के बारे में हम लोग जानते हैं नहीं जानते, आपको याद रखना है अगर ये तीनों डैम आ गए, ईसापुर, कोयना और उजनी, ये सारे डैम महाराष्ट्र में है, तो अगली बार पेपर में जो सवाल आएगा वो यहां से आएगा और पूछेगा इनमें से बताओ कौन सा डैम कहां पर सिचुएटेड है, ये क्वेश्चन बनेगा मजेदार। इतनी बात क्लियर है। दूसरा सवाल, सर सवाल ये भी तो पूछ सकता है कौन सा डैम किस पर, जैसे उजनी है सर भीमा नदी पर है, क्या हमें पता था? नहीं पता था। तो अगली बार पेपर के अंदर क्या सवाल आएगा? यही सवाल आएगा। ठीक है, ईसापुर सवाल आ गया किसके ऊपर है? सर पेन गंगा के ऊपर है। क्या हमको सवाल पता था? नहीं पता था। तो अगली बार पेपर में तो यही आएगा। कोयना और तावा अपनी ही नदियों के ऊपर है। अगला सवाल देख लेते हैं, क्वेश्चन आ गया, इनमें से कौन सी रिवर जो है Pakistan construction dam named Diamer Bhasha dam, आपको जल्दी से बताना है किस नदी पर इस डैम को बनाया गया है। अगेन भाई आसान नहीं है, अगर पहली बार देख रहे हैं तो क्वेश्चन मजेदार है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सारे बच्चे भाई जल्दी से एक बार आंसर लगाते चलें कि करेक्ट आंसर क्या रहने वाला है। मुझे तुम्हारे कमेंट दौड़ते हुए खोलते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। चलो बढ़िया, कोयना ट्रिब्यूटरी है, आंसर लगाओ, आंसर करेक्ट आंसर। अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है तो मुझे आंसर लगाना है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा इंडस रिवर। और यही क्वेश्चन पूछा गया था, इंडस कहां से निकलती है? मानसरोवर से निकलती है। तो एग्जैक्ट कोई बच्चा मुझे बताएगा कि कहां से निकलती है? तो याद रख लेना भोकर छा ग्लेशियर, ठीक है, भोकर छा ग्लेशियर आप याद कर लीजिएगा, यहां से निकलती है। और कई बार आसान पूछ लेते हैं तो मान सरोवर भी हो सकता है। ठीक है, क्वेश्चन कैसा था? आसान नहीं था। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, क्वेश्चन आ गया, which of the following river, which of the following is Uttarakhand first gravity dam. अब देखो हमने उत्तराखंड के बारे में पढ़ा तो हमें तो इन डैम के बारे में पता ही नहीं है, हम तो बस ये जानते हैं कि टेहरी बांध जो है भारत का सबसे ऊंचा बांध है, बस इसके बारे में जानते हैं। और क्वेश्चन आया था इसकी लंबाई कुल कितनी है, 260.5 मीटर की कुल लंबाई है, इतना जानते हैं। बाकी जो डैम है ये तो दुनिया से परे ही जा रहे हैं। ठीक है, जल्दी से बताओ। गुड मॉर्निंग जी, ताबड़तोड़ आंसर लगाओ नेक्स्ट सवाल का। आज देखते हैं कितने। अच्छा ये सवाल अगेन मैं लगा रहा हूं नेगेटिव, यानी ये सवाल थोड़ा इजी साइड में नहीं है, एक मॉडरेट लेवल का सवाल है। आंसर क्या लगाऊं? तो आंसर रहेगा इसका भैया सोंग डैम आंसर रहेगा। Again the dam is located in Uttarakhand. ठीक है, अगेन ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, तुम्हें अच्छे क्वेश्चन मैं सारे करवाने वाला हूं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है Linganamakki dam is build across which of the following river. ये क्वेश्चन रिपीट है, मतलब पहले दो तीन बार एग्जाम में मैं देख चुका हूं ये वाला सेम सवाल, लेकिन इस बार भी पूछा गया, अच्छा सवाल है, आंसर लगाइएगा। ठीक है, जल्दी से करेक्ट आंसर क्या रहेगा? अच्छा सवाल, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सारावती हो सकता है इसका जो है एकदम सीधा सीधा आंसर हो। लेकिन अगला सवाल ही मैं पूछ रहा हूं, जब भी डैम के बारे में पूछा गया, रिवर के बारे में पूछा गया, नेक्स्ट सवाल 110% पूछेगा स्टेट, तो स्टेट आपको लगाना है कर्नाटका। अगेन ये सवाल को मैं ले रहा हूं पॉजिटिव साइड, मतलब ये क्वेश्चन हम इजीली लगा सकते थे।
ठीक है भाई लोगों, अगला क्वेश्चन देख लूं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। किस इंडियन स्टेट ने highest number of large dam है जनवरी 2021 के हिसाब से? मतलब कौन सा राज्य ऐसा है जहां पर बहुत ज्यादा डैम है, और भारत की बात करें तो सबसे ज्यादा डैम है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? तमिल, राजस्थान, महाराष्ट्र और गुजरात। करेक्ट आंसर जल्दी से लगाओ। अगेन ये क्वेश्चन इतना आसान नहीं है, अगर पहले पढ़ा है तो हम लगा सकते हैं, अदरवाइज नहीं लगा सकते। आंसर दागो। बहुत बढ़िया, कर्नाटक सबका है, लेकिन वो आंसर की स्पीड नहीं आ रही है भाई। वो कमेंट सेक्शन में मुझे सब बच्चों का आंसर नजर नहीं आ रहे, सब बच्चे आंसर करो। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा महाराष्ट्र। ये क्वेश्चन ना ऑप्शन देखने के बाद हमें आसान लगता है, लेकिन अगर ऑप्शन के साथ छेड़छाड़ करें, मान लो ऑप्शन में होता महाराष्ट्र, ऑप्शन में होता मध्य प्रदेश, ऑप्शन में होता गुजरात और ऑप्शन में होता उत्तर प्रदेश, तो मेरा आंसर क्या होता सर? सवाल सेम है लेकिन ऑप्शन चेंज कर दिया तो आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र, एमपी, गुजरात, उत्तर प्रदेश, ये चार ऑप्शन दिए गए, क्वेश्चन सेम रखा गया है, तो आंसर क्या लगाऊंगा? जरा एक बार सोचो। ये सवाल अगर बनता है तो इस सवाल को कहूंगा थोड़ा मुश्किल तरफ जा रहा है, क्या लगाऊं आंसर? अगर ये सवाल पूछ लिया जाए आंसर हमारा सेम रहेगा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र को फॉलो करता है एमपी, एमपी को फॉलो करता है गुजरात, तो सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में है, फिर एमपी में है, फिर गुजरात में, ये ऑर्डर याद रखना है। और ये क्वेश्चन मैंने पहले ही लगा दिया, नेगेटिव साइड है, मतलब थोड़ा मॉडरेट लेवल का सवाल है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, where is Krishna Raja Sagar dam located? Without any doubt positive रहेगा, मतलब आसान रहेगा। क्या लगा आंसर? ऑफलाइन स्टार्ट कर दो पहले, ऑनलाइन का मजा ले लो, ऑफलाइन छोड़ दो, ऑफलाइन का मजा ले लो पहले, है ना। जल्दी से लगाओ, तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात। करेक्ट आंसर क्या लगाऊं? जल्दी से लगाइएगा। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा कृष्ण राजा नदी पूछ ले किस पर, तो आंसर रहेगा कावेरी पर, और किस राज्य के अंदर, तो कर्नाटक रहेगा। ये क्वेश्चन एकदम आसान है, ये क्वेश्चन एकदम आसान है, कोई एग्जाम में पूछे तो एकदम मजा आ जाएगा। अगला सवाल देख लिया जाए, नेक्स्ट सवाल, where is Somasila dam located? Repeat है, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत एकदम नया है, तो मैं तो कह रहा हूं ये क्वेश्चन सही हो सकता है। सोमाशिला डैम जो है कहां पर लोकेटेड है, आंसर लगाओ। ये क्वेश्चन ये बन सकता है कि ये जो बांध है किस नदी के ऊपर, ये सवाल मुझे लगता है जो इंपॉर्टेंट सा लग रहा है। तो नदी जो है वो पेन्नार रिवर है। कौन सी रिवर है? पेन्नार नदी, ये मुझे याद रखना है। और पूछा जा रहा है कि कहां पर, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? आंध्र प्रदेश मुझे याद रखना है। बोलो भाई, बनी कुछ बात? आंसर मुझे या तो मुझे कमेंट दिखाई नहीं दे रहे हैं या तुम लोग बहुत धीरे कर रहे हो। मैं दूसरा ऑप्शन चला के देखता हूं जो मुझे अगर दिख जाए। ओके ठीक है, कावेरी अकेली है जो पूरा बारह महीने रहती है। हाँ बारह महीने रहती है, रीजन हम लोग जानते हैं, ड्यू टू रेनफॉल। नेक्स्ट सवाल, where is Cheruthoni dam located? Sir negative लगा रहा हूं, लेकिन ये क्वेश्चन ना आया हुआ है और ssc के एग्जाम में आया हुआ है, लेकिन बहुत कॉमन क्वेश्चन में से नहीं है। करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं जल्दी से बताइए ना।
जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर क्या रहेगा। ठीक है, Cheruthoni dam located, correct answer रहेगा केरला। और नदी अगर पूछ ले तो पेरियार रिवर है, और पेरियार केरला की सबसे बड़ी नदी है, ये भी मुझे याद रखना है। नेगेटिव लगाया भाई, लेकिन कर सकते हैं जिसने ssc के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अच्छे से देखे हुए हैं। नेक्स्ट सवाल देखो, कौन सा आर्टिकल, चलिए अब आपने डैम वाले सवाल देख लिए, जो अच्छे क्वेश्चन आए थे वो ये क्वेश्चन थे। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, कौन सा आर्टिकल है हमारे संविधान का जो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ और इक्वालिटी बिफोर लॉ के बारे में बात कर रहा है? सर 2021 का पेपर की अगर मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा सवाल fundamental right, DPSP, fundamental duties और पार्लियामेंट से आए सबसे ज्यादा सवाल। यानी अगर आर्टिकल से क्वेश्चन है तो इन टॉपिक से सबसे ज्यादा है, बाकी उटपटांग क्वेश्चन तो आएंगे लेकिन सबसे ज्यादा यहां से आए। दीजिएगा आंसर, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? आर्टिकल नंबर 14 जो है ये एकदम लल्लू सवाल है, हर बच्चा कर सकता है, प्लस का होगा भाई। ठीक है, बाकी सारे क्वेश्चन आप फटाफट से देख भी सकते हैं। जैसे 30 है, 30 के अंदर किसके बारे में एक हल्का सा क्लिक रख लो, अल्पसंख्यक माइनॉरिटी आंसर रहेगा। 42, 4 2 का 1, my name is Lakhan. तो लखन का नाम मुझे याद रखना है कि मैटरनिटी लीव मिलेगी, क्या मिलेगी? Maternity leave. 60 राष्ट्रपति से रिलेटेड है जब वो शपथ लेता है, तो थोड़ा बहुत भी अगर मैं आर्टिकल पढ़ के गया हूं तो ये क्वेश्चन बड़े आसानी से लगा रहा हूं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखूं मैं, नेक्स्ट सवाल, कौन सा आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का स्टेट करता है एप्लीकेशन ऑफ डीपीएसपी? पहली बात, ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल, अगर मैं तुम्हें कहूं तुम्हारा पेपर के अंदर कोई सवाल आया है और उसमें ये वर्ड लिखा गया है वेलफेयर, तो आपका आंसर ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा? डीपीएसपी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राज्य के नीति निर्देश हो जाएगा। भाग नंबर 4 में दिया हुआ है, आर्टिकल नंबर 36 से 51 तक दिया हुआ है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? 37 रहेगा। शिक्षा के बारे में, मैटरनिटी लीव के बारे में, और ये फंडामेंटल राइट्स का पार्ट है तो ये नहीं होगा। करेक्ट आंसर 37 होगा। नंबर जो है पॉजिटिव रहेगा, नंबर जो है पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, आगे चलें भाई, नेक्स्ट सवाल देखिएगा। Which of the following article of the Indian Constitution take talks about joint sitting? देखो सर, क्या मुझे इस चीज का आंसर देना, अगर मैं कहूं कोई राज्य की सभा चल रही है जिसके अंदर बाई कैमरल है, दो सदन है, असेंबली भी है, काउंसिल भी है, परिषद भी है और सभा भी है, इसके अंदर ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है नहीं हो सकती? और अगर हो सकती है यस और नो तो किस आर्टिकल में हो सकती है? एक बार आंसर करना, इस क्वेश्चन को अभी मत देखो, इस क्वेश्चन का आंसर करो। अगर कोई राज्य के अंदर विधानसभा और विधान परिषद दोनों है तो क्या दोनों सदनों के अंदर एक संयुक्त बैठक या ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है क्या? अगर हो सकती है यस तो कौन से आर्टिकल में हो सकती है, और नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती? दोनों का आंसर करो जल्दी से लगाओ, करेक्ट आंसर क्या रहने वाला है? ताबड़तोड़ सा आंसर।
चलिए, तो एक चीज ना आप हमेशा याद रखना, अगर मैं कहूं किसी राज्य के अंदर कोई विधानसभा या विधान परिषद बैठी है, क्या संयुक्त बैठक होगी, तो आंसर हमेशा याद रखना नो भाई, नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि राज्य के अंदर जो मेन शक्ति है, जो मेन पावर है ना, वो किसके हाथ में होती है? वो लेजिस्लेटिव के हाथ में होती है, विधानसभा के हाथ में होती है। लेकिन यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो आर्टिकल नंबर 108 में बताया गया कि ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है, मनी बिल से रिलेटेड है, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है, और 75 रिलेटेड किससे है भाई? यहां पर रिलेट करता है हमारे सदन से, जो एक दूसरों को यहां पर अपॉइंटमेंट है या सलाह देने वाला प्रोग्राम है, इनके अंदर शामिल होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन भाई, ये क्वेश्चन एकदम आसान था, हर बच्चा कर सकता है। नेक्स्ट सवाल देखें, क्वेश्चन है आर्टिकल नंबर 280 हमारे संविधान में जितनी भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं इनमें से किससे रिलेट करता है? एक एक को काटना शुरू करते हैं। Article number 76, article number 324, article number 279 ए, बचा क्या? बचा फाइनेंस कमीशन। एकदम आसान सवाल, हर बच्चा बड़े ही इजी तरीके से कर सकता है। ठीक है, आंसर कम आ रहे हैं लेकिन कोई बात नहीं, मेहनत करो। मोहित ऑफलाइन कब से स्टार्ट होगी? भाई अभी तो मुझे पता ही नहीं ऑफलाइन शुरू भी होगी या नहीं होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, आर्टिकल पूछा गया है और डाला गया है क्वेश्चन मार्क। मैं आपसे तभी कहता हूं जब भी आप आर्टिकल पढ़ें तो प्लीज पार्ट के हिसाब से करें कि पार्लियामेंट के अंदर इस आर्टिकल से इस आर्टिकल तक है। जैसे मैं बात करता हूं पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में तो 315 से लेकर 323 के बीच में है, तो आपको पता होगा। तो सवाल ऐसे ही पूछा गया किस आर्टिकल से लेकर किस आर्टिकल तक भाग नंबर 6 में हमारे संविधान के अंदर बताया गया है राज्य की सभाओं के बारे में, सदनों के बारे में। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन नो डाउट मुश्किल साइड थोड़ा है, लेकिन अगर किसी बच्चे ने हल्का सा आर्टिकल ठीक ठाक पढ़ा है तो क्वेश्चन लगेगा, आसानी से लगेगा। करेक्ट आंसर रहेगा आर्टिकल नंबर 168 से लेकर 212। समझ आ गई बात? हाँ या ना? जल्दी बताओ, क्लियर है? करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर यहां पे हमारा ए रहेगा, 168 से लेकर 212, ये आप याद रख लो। ठीक है भाई लोगों, इतना क्लियर है। आगे चला जाए, नेक्स्ट सवाल देखें, अगला सवाल देखिएगा, कौन सा आर्टिकल प्रोवाइड करता है? देखो जब हम रिलीजन के बारे में बात करते हैं और फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करते हैं तो आपको एक चीज याद रख लेनी है कि आर्टिकल नंबर 25 से 28 के बीच में धर्म के बारे में बात की गई है। तो इनके इन बिटवीन हमें सिर्फ इसके अलावा और कोई आर्टिकल नजर ही नहीं आ रहा है। तो बहुत सीधी से हमारा आंसर बन रहा है भैया। आंसर क्या होगा? आंसर होगा 26। कोई भी डाउट नहीं होगा इस क्वेश्चन के अंदर, बड़ा आसानी से क्वेश्चन बनेगा। क्लियर है? हाँ जी डन। तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या रहेगा? 26 रहेगा, कोई भी डाउट इसमें नहीं रहना चाहिए।
क्लियर है सर? अगला सवाल देखूं मैं, और ये क्वेश्चन भी आसानी से बन रहा था। Which of the following article हमारे संविधान के अंदर डील करता है? अच्छा सुनो, हमने पढ़ा है अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल होता है आर्टिकल नंबर छिहत्तर में, 76 में। ऐसे ही होता है एडवोकेट जनरल जो राज्य के अंदर होता है, और ये पढ़ा है आर्टिकल नंबर 165 में। हमने पढ़ा है कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, इस आदमी के बारे में जब पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं आर्टिकल नंबर 148 में। लेकिन पूछा क्या गया है? पूछा यह गया है कि संविधान के अंदर इसके कर्तव्यों की और शक्तियों के बारे में बात की गई है, तो करेक्ट आंसर रहेगा 149। देखो बाकी तो समझ आ रहा है भाई, ये बड़े दूर का हो गया तो ऑटोमेटिक रिलेट नहीं कर रहा है। 189 अगेन पार्लियामेंट के आसपास घूम रहा है तो नहीं होगा। 354 सर इमरजेंसी के पास घूम रहा है क्योंकि इमरजेंसी पड़ी है 352, 356 और 360 के अंदर में, तो ऑटोमेटिकली उसी के पास है। क्वेश्चन एकदम आसान है, हर बच्चा लगा सकता है सवाल। ठीक है भाई, बात बनी हाँ या ना? अगला देखूं मैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। कौन सा आर्टिकल संविधान के अंदर प्रोवाइड करता है गवर्नर ऑफ स्टेट, राज्यों के अंदर राज्यपाल के बारे में बात कौन सा आर्टिकल करेगा? एक बार ध्यान से देखो सर, देखो एक एक करके थोड़ा आसपास देखने लगते हैं। 136 सर ये हमने दूर पढ़ा है, कहीं हमारे आसपास नहीं है, क्योंकि हम लोग जहां बात करते हैं, हम लोग जहां बात करते हैं वो पढ़ते हैं यहां पर गवर्नर के बारे में 153 में, ये सुप्रीम कोर्ट के बारे में, ये कैग के बारे में, और इससे पीछे तो ऑटोमेटिक रिलेट नहीं कर रहा है। तो सिर्फ अगर मुझे आर्टिकल के ऑर्डर भी याद है ना कि इस आर्टिकल के बाद कहां है, कौन कैसे है, तो मैं क्वेश्चन लगा सकता हूं। ये क्वेश्चन गलत होने का क्वेश्चन नहीं है। अगर कोई बच्चा पेपर में ये सवाल गलत कर रहा है तो ऑटोमेटिकली वो लाखों बच्चों से पीछे जा रहा है, क्योंकि हर क्वेश्चन जो कोई बच्चा लगा दे और आप वो क्वेश्चन गलत करो तो समझ लो मामला गड़बड़ा गया, तो गड़बड़ाना नहीं चाहिए। ठीक है भाई, अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट सवाल। Which of the following article of the constitution lay down duties and function of union and state public service commission? अब क्वेश्चन आया देखो, अगर तुमसे ऑल इंडिया सर्विस के बारे में पूछा जा रहा है तो आंसर होगा आर्टिकल नंबर दो सौ बारह, तीन सौ बारह। पहला, पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में पूछा जा रहा है तो आर्टिकल होगा 315। लेकिन पूछा क्या गया है, ड्यूटीज पूछा गया है और फंक्शन पूछा गया है, तो आंसर रहेगा 316। और अगर इनकी रिपोर्ट के बारे में पूछा जाए तो आर्टिकल रहेगा 323। इतनी बात मुझे क्लियर है? हाँ, इतनी बात मुझे क्लियर है। ठीक है, ये चीजें सर याद करने वाली चीजें हैं, इनको कोई बच्चा भूल के नहीं जाएगा, बिल्कुल एग्जाम के ओरिएंटेड है। सर ड्यूटी और फंक्शन पूछा गया ना, आप तो मुझे ऑल इंडिया सर्विस के आंसर लगा रहे हो कि 312 होगा, लेकिन मैं तो आपसे ड्यूटीज पूछ रहा हूं ना। ठीक है, 316 के अंदर जो है यहाँ पे ड्यूटी फंक्शन हमने क्या थोड़ा गड़बड़ कर दी, हमने ड्यूटी फंक्शन गलत लगा दिया। ठीक है, सही जा रहे हैं, याद कर लो, ठीक है, ये क्वेश्चन ऐसे ही बनेगा। अगला सवाल, ठीक है, अच्छा ये बैच के बारे में जो हमारा बैच अभी चल रहा है अर्जुना बैच, ठीक है, अभी उसकी क्लास जो है पहली सोमवार से होने वाली है। पूरा फाउंडेशन बैच है, प्री प्लस मेंस का है, जिसके अंदर हम सब लोग रेमो सर की छत्र छाया में एकदम फुल बैच लेके आ रहे हैं, ठीक है, जिसकी फीस जो है टू ट्रिपल नाइन है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं किसी ब-, किसी टीचर का इंडिविजुअल कोर्स लेना, अगर मान लो आप चाहते हो कि मेरा जीएस का बैच लेना या रेमो सर का बैच लेना, तो आप अलग से इंडिविजुअल कोर्स भी ले सकते हो, पर ये कंबाइन वाला मुझे लगता है ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। The state shall not discriminate. जब भी मैं डिस्क्रिमिनेशन के बारे में बात कहता हूं कि कोई किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा पांच चीजों के आधार पर, कौन कौन सी पांच चीजें हैं? रिलीजन, वंश, जातिवाद, किस सेक्स से बिलोंग करता है, कहां पे जन्म ले रहा है, इनमें से कोई भी चीज। अच्छा, मैंने ये भी सवाल देखा है कि ऊपर लिखते हैं आर्टिकल 15 और कहते हैं इनमें से कौन सी चीज डिस्क्रिमिनेट ना करें, तो ये भी सवाल आया हुआ है। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? पांच चीज, पांच चीज, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? आर्टिकल नंबर 15 एकदम करेक्ट है। ये तो इक्वालिटी है, समझ आ गया, शोषण के खिलाफ है, समझ आ गया, अधिकार है हमें, फ्रीडम्स है बहुत सारी चीजों की, वो आर्टिकल नंबर 19 के अंदर है। इतनी बात क्लियर है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है, ये रहा, कौन सा आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का डील करता है इलेक्शन ऑफ वाइस प्रेसिडेंट? चलो एक बार रिकॉल करते हैं। सर, हम राष्ट्रपति के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो हमने 61 में पढ़ा है उसको हटाना, 62 में पता लगा है कि सीट खाली हो गई है, सीट खाली के बाद 63 से मैं उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ता हूं, तो क्वेश्चन क्या है? इलेक्शन, लेकिन 63 का मतलब तो क्या होता है? उपराष्ट्रपति होना चाहिए, ठीक है, तो वो नहीं है। 64 में पता चलता है एक्स ऑफिशियो, 62 नहीं होगा, तो ये दो आर्टिकल नहीं है। ओके, मेरे पास ऑप्शन क्या बच गया? मेरे पास दो ऑप्शन बच गया, 66 और 68। अब यहां पर जो है मुझे सोचना पड़ेगा कि मैं कौन सा आंसर लगाऊं, ठीक है। तो याद रख लेना 68 के अंदर हमको पता चलता है कि उपराष्ट्रपति का टर्म कितना है और यहां पर पता चलेगा इलेक्शन कितना है। तो एक क्वेश्चन देखने में मुश्किल लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा अगर मैं सोचूंगा तो ये आंसर सही निकलेगा। देखो कितने सारे लोगों ने गलत किया है, 64, 62, 68 और आंसर आया 66। और ऐसा नहीं है कि आसमान से उतरा सवाल है ये, बस चीजों को समझने की देरी है। हम रिवीजन नहीं करते हैं सर, यही हमारी गलती और कोई गलती नहीं है। आप रिवीजन करें, कम चीजें पढ़ें, सब कुछ बटोरने की बजाय छोटी-छोटी चीजों को पक्का करता चले। अगर ईंटें लगानी है तो मजबूत ईंटें लगाएं, जो टॉपिक कर रहे हो अच्छे से करें ताकि एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करें। समझ लो मेरी बात। अगला सवाल, क्वेश्चन भाई मैं इसको नेगेटिव नहीं लगाऊंगा क्योंकि किया जा सकता है, कोई मुश्किल सवाल नहीं था। अगला सवाल, which of the following article of the Constitution of India provide power to the president टू प्रोमोलुगेट ऑर्डिनेंस, अध्यादेश जारी करना है। और ये क्वेश्चन से आसान मुझे कोई लगता नहीं सवाल आएगा। पूछा गया जब ये सवाल तो आर्टिकल नंबर आएगा 123, क्योंकि 143 में तो राष्ट्रपति एडवाइज ले सकता है, किससे सर? या तो सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है या अटॉर्नी जनरल से सलाह ले सकता है। आर्टिकल नंबर 111 में क्यों नहीं लगा रहा? 111 का मतलब होता है राष्ट्रपति अगर किसी बिल पर असेंट कर रहा है, साइन कर रहा है कि भाई ये बिल को पास करो। फिर आर्टिकल नंबर 77, सर तो पार्लियामेंट के आसपास कहीं घूम रहा है क्या? हाँ, उसे वहीं घुमा दो, ठीक है, ये कंडक्ट ऑफ बिजनेस से रिलेट होगा तो यहीं पे घुमा दो। अगला सवाल, चलिए अब ये हमने खत्म किया आर्टिकल से रिलेटेड, दो टॉपिक खत्म किए, एक डैम खत्म किया, एक हमने आर्टिकल्स खत्म किए। भाई मजा आ रहा है? हाँ या ना? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ मजा आ रहा है क्या? बहुत अच्छे अच्छे सवाल हैं और ये बिल्कुल रिसेंट के जो एग्जाम गए cgl के, सीपीओ के, इनसे ये क्वेश्चन लिए गए हैं, ठीक है। बट अभी जो क्लास है आज हम Static GK का देख रहे हैं, लेकिन इससे आने वाली क्लास जो है हम लोग लेंगे एडवांस क्वेश्चन। जैसे एडवांस मैथ आता है ना, अब एडवांस जीएस करनी पड़ेगी हम लोगों को, तो वो क्लास जो होगी एडवांस जीएस की होगी। लेकिन फिलहाल जो है आज हम पिछले सालों के सवाल जो है देख रहे हैं। एक बार जल्दी से बताओ, ठीक है, मजा आ रहा है? जल्दी से सारे बच्चे कमेंट करें। अगर अब मजा आ रहा है ना तो आपको सेशन को क्या करना है, लाइक करना है, सेशन को शेयर करना है। जल्दी से जो लाइव का काउंट है ना, लाइव का काउंट, इसको सौ पार लेके जाओ, ऐसे मजा नहीं आता मुझे, सौ पार लेके जाओ। चलो अगला सवाल देखते हैं। और एक एक जो है बच्चा क्लास देख रहा है, कम से कम अपने ग्रुप में शेयर करे या अपने व्हाट्सएप पे शेयर करे, कम से कम एक बंदा कम से कम दो दो को जोड़ेगा तो भी सौ प्लस जाएंगे, तो शेयर कर दो फटाफट से इसको, ठीक है। चलिए तो अब आता है हमारी एसआई यूनिट का क्वेश्चन। सबसे पहले आ गया टोर किसकी यूनिट है, पहला क्वेश्चन टोर। तो मैं ध्यान से देखता हूं, पावर की यूनिट तो वॉट है, तो ये तो नहीं होगा। चलो एक क्वेश्चन मैंने हटा दिया। एनर्जी की यूनिट तो जाउल है, तो इसको भी मैंने हटा दिया। फोर्स की यूनिट तो न्यूटन है, तो इसको भी मैंने हटा दिया। बचा क्या? क्या ये सवाल मेरा कोई गलत करवा सकता था? नहीं करवा सकता, ठीक है। तो पॉजिटिव का नंबर लगा दूं, लगा दो, ठीक है भाई, मामला बन गया। अगला क्वेश्चन देखा जाए, नेक्स्ट सवाल देखिएगा। Parsec is a unit of, भाई पार्सेक जो है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है, डिस्टेंस को मेजर करती है, यानी यहां पर क्या दिया हुआ है भैया, लेंथ, ठीक है, जनरली डिस्टेंस को मेजर करती है, ऑप्शन के हिसाब से लेंथ। अगला क्वेश्चन आ गया, एक पार्सेक यूनिट कितने लाइट ईयर के बराबर होता है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। एक चंद्रशेखर लिमिट, चंद्रशेखर लिमिट कितना मास ऑफ सन के बराबर है? मल्टीप्लाई कर दो, आंसर लगाओ दोनों क्वेश्चन का। एक पार्सेक यूनिट कितना, एक पार्सेक यूनिट होता है 3.26 लाइट ईयर के बराबर है। एक सवाल, एक चंद्रशेखर लिमिट 1.4 गुणा में मास ऑफ सन, आपको याद रखना है 1.4 multiply mass of the sun, याद रख लो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following is measured in the unit of the gauge. भाई ये क्वेश्चन थोड़ा मुझे अच्छा लगा, मतलब ऐसा भी नहीं है कि लल्लू प्रसाद सवाल है। देखो पहले मैं क्या करता हूं, मेराइन की डेप्थ, गहराई नापनी है तो मैं यूज करता हूं इंस्ट्रूमेंट का फैथोमीटर, ठीक है, और इसको मैंने साइड कर दिया, ठीक है। अगर मुझे किसी न्यूक्लियस की रेडियस करनी है तो इलेक्ट्रॉन स्कोप का हम माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करेंगे तो हमको पता चल जाएगा भैया ऐसा कुछ है। फोर्स का हम लोग देख ही चुके हैं भैया, न्यूटन वाला मामला है, करेक्ट आंसर लगाएंगे मैग्नेटिक इंडक्शन, याद रखोगे हाँ या ना, इतना डन है। आगे चलें, चलिए नेक्स्ट सवाल देखें। अगला क्वेश्चन है, which is the unit to measure the wavelength of light. अगर मुझे किसी लाइट की वेवलेंथ को मेजर करना है तो इनमें से किस यूनिट का मैं इस्तेमाल करूंगा, लगाओ जी आंसर, ठीक है। वैसे फोर्स को हम डायनेमोमीटर से भी देख सकते हैं, लगाइएगा जी आंसर। करेक्ट आंसर क्या रहेगा, which is the unit to measure the wavelength of light, Faraday, candela, dyne, angstrom. Correct answer. मैंने कहा है तुम्हें लाइफ बढ़ाना है, लाइफ कम नहीं करना है भाई। जितने उतने बन के पढ़ लो आराम से, या जिसको पढ़ना है पढ़ो आराम से, छोड़ो लाइफ, लाइफ के चक्कर खत्म करो। जिसको पढ़ना है सिलेक्शन लेना है पढ़े, और जिसको नहीं पढ़ना है भैया जयराम जी की सवालों का आंसर करना है बस आप लोगों को। करेक्ट आंसर क्या रहेगा, unit of measurement of wavelength of light, Faraday, candela, dyne और एंगस्ट्रॉम। करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं, बहुत प्यारा सवाल, आंसर मेरा बिल्कुल बिल्कुल एकदम करेक्ट आ रहा है, डी रहेगा। सर एंगस्ट्रॉम कितने बराबर है, 10 की पावर माइनस दस मीटर। ये क्वेश्चन भी आ चुका है, ये क्वेश्चन भी आ चुका है। अगर कोई मुझसे पूछेगा डाइन की यूनिट क्या है तो मैं आंसर लगाऊंगा भाई dyne is a unit of force, force की यूनिट है। कोई कैंडला कह देगा तो इंटेंसिटी का इस्तेमाल करेंगे, इंटेंसिटी ऑफ लाइट हो गया, ठीक है भाई। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम के एकदम मनपसंद सवाल है, ठीक है। फैराडे क्या हो गया, इलेक्ट्रिक करंट हो गया, इलेक्ट्रिक करंट हो गया। भैया हम तो रखेंगे जोश बरकरार क्योंकि हमको मचाना है तहलका, ठीक है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, which of the following instrument measure infrared radiation. एक नंबर का धाकड़ सवाल, एक नंबर का क्वेश्चन है, आंसर लगाओ, एक एक करके देख लेते हैं, ठीक है। पहले phone audio audio sound वाउंड से रिलेट कर दें, चलो ये साउंड से रिलेट करके इसको मैंने काट दिया, चलो भगवान ने एक सुन लिया। अगला हीलियो, ये सन की रेडिएशन को मेजर करेगा, ओके, तो ये भी नहीं होगा, हीलियो से रिलेट करके देखा था, ओके ठीक है। अब मेरे पास बचे कैथीटोमीटर है और बोलोमीटर है, इन दोनों में जो सोचना है, बाकी और मुझे कुछ नहीं सोचना। देखो कैथीटोमीटर हो गया, ये किसी लीनियर डिस्टेंस को मेजर करता है, तो यहां पर क्या हो गया, यहां पे हो गया लीनियर डिस्टेंस को मेजर करना, ये नहीं होगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा, बोलोमीटर रहेगा। आहा मजा आ गया भाई, ये क्वेश्चन आना चाहिए एग्जाम में।
ठीक है, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन बी लगा रहे हैं, लेकिन आंसर ही लगा दो, क्योंकि हीलियोस सन की रेडिएशन को मेजर करता है और हम तो आईआर को मेजर कर रहे हैं। ठीक है भाई लोगों, वैसे ये ना माइक्रोवेव के लिए भी इस्तेमाल होता है। अगला क्वेश्चन देख लो, नेक्स्ट सवाल, महो इज द यूनिट, इसको चेंज कर दें, ohm is the unit of resistance and mho is the unit of conductance. ये इसका यूनिट, ये इसका यूनिट। आसान सवाल है, मजेदार सवाल है, क्लियर भाई। अगला क्वेश्चन नीचे आ जाओ भाई, which of the following is the unit of magnetic field strength. Magnetic, ये मैग्नेटिक इंडक्शन है, ये रेजिस्टेंस है, बस इन दोनों में ही तो सोचना है, टेस्ला और वेबर के अंदर सोचना है, बाकी तो मैंने ढूंढ ही लिया। जल्दी से लगाओ भाई, सिर्फ दो क्वेश्चन छोड़े या दो ऑप्शन छोड़े, इन दोनों में से क्लिक करना है। और यही एग्जाम में तुम्हारा तरीका भी होना चाहिए। क्वेश्चन देखा फटाफट से साइड कर दी कि ये तो नहीं होगा, आंसर लगाओ जल्दी से। ठीक है, तो ये हो गया, पूछा गया है मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ के बारे में बताना है, तो करेक्ट आंसर रहेगा टेस्ला। ये बताता है मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा, सी रहेगा। अगला सवाल, क्वेश्चन अच्छा था सर। इंटरनेशनल एग्रीमेंट, अगला तरीका, अगला कंसेप्ट, इंटरनेशनल एग्रीमेंट पूछा गया है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में, ठीक है, इज रिलेटेड टू। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या कहता है, वाइल्ड लाइफ के बारे में तो बिल्कुल नहीं कहता, वर्ल्ड हेरिटेज के बिल्कुल नहीं कहता, रामसर के बारे में तो भूल जाओ। करेक्ट आंसर क्या रहेगा, ओजोन। ओजोन की लेयर कहां आती है, तो ये होती है स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर, यानी हमारे वायुमंडल के अंदर दूसरी लेयर के अंदर क्या होता है, ओजोन डेप्लेटेशन, जो हम देख रहे हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के हिसाब से। अब पेपर में इतने में रुक जाएंगे कि नहीं, वो पूछेंगे ये प्रोटोकॉल कब आया, तो 1987 में आया था, एग्जाम में आएगा ये सवाल। सही है भाई, आगे चलूं मैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। हम्पी डिक्लेयर्ड, अच्छा ये सवाल अच्छा है सर, पूछा गया है हम्पी जो है एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना दिया गया था यूनेस्को के द्वारा, इनमें से कौन से साल में? प्लीज यूनेस्को जब पढ़ेंगे तो ईयर भी याद रखिएगा, थोड़ा बहुत ट्रिक लगा के ईयर याद रखिएगा। पूछा गया है 1999, 90, 86, 80। करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं? ताबड़तोड़ से आंसर लगा दो, करेक्ट आंसर जल्दी से। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा 1986, आपको याद रखना है। अच्छा सवाल है, मैं इसका हमने पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों लगाऊं, डिपेंडिंग आप लोगों ने प्रीवियस ईयर कितना अच्छे से किया है। Which of the following heritage site Madhya Pradesh के अंदर है? खजुराहो, ओके भगवान खजुराहो है। अरे यार ये तो आया ही नहीं। सांची स्तूप, अरे नहीं भाई ये भी नहीं। तो पहली चीज ये बिहार में है तो इसको हटा देता हूं मैं, बिहार वाले लोकेशन को हटा दूं, कर्नाटक वाले लोकेशन को हटा दूं। अब इन दोनों में सोच लेता हूं, लेपाक्षी और भीम बेटिका, करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं?
ठीक है, जल्दी से बताओ। तो लेपाक्षी जो है वो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, बिहार, अब कोई मुझे नहीं रोक सकता। सही बात। और ये क्वेश्चन एकदम से मैंने सही लगा के आऊंगा, मतलब ये क्वेश्चन सिर्फ थोड़ी सी मेरी प्रेजेंस अगर ठीक है, अगर मैंने हल्का फुल्का चीजें याद किए हुए हैं तो ये क्वेश्चन मैं कर लूंगा। नेक्स्ट सवाल देखो सर। अच्छा ये भाई मेरे बैच के बारे में है, क्या क्या है मेरे बैच के अंदर। एक तो चौदह से शुरू था, कल ओरिएंटेशन क्लास थी तो ऐसा कुछ नहीं था। आ, उसके बाद पांच महीने का ड्यूरेशन है, प्री प्लस मेंस के लिए होगा। एट थर्टी से टेन पी एम रात को रखिए, एकदम चिल वाली मोड पे है। एक साल की वैलिडिटी है, आप ऑफलाइन ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हो। अच्छा इस बार के बैच में मैं अपनी खासियत बताता हूं कि इस बैच के अंदर हमने क्या किया है। इस बैच के अंदर हमने एक चीज एडिशनल कर दी है, वो मेरे एंड पे थी, जो पिछले बैच में मुझे महसूस हुई थी कि हर बच्चे को इस चीज से काफी दिक्कत होती है। हमने पिछले बैच में सिर्फ क्लास नोट्स पे फोकस किया था, लेकिन इस मॉड्यूल के अंदर, इस अर्जुन बैच के अंदर हर क्लास के जो करवाऊंगा वो क्लास की तरह ही करवाऊंगा कि बना के हाथ से लिख के, लेकिन हर मॉड्यूल के आपको नोट्स दिए जाएंगे, चाहे वो प्रिंटेबल फॉर्मेट में हैंड रिटन हो या टाइप्ड हो, लेकिन हर मॉड्यूल का पूरा पूरा नोट्स मिलेगा जो हम लोग क्लास में करवाते हैं। क्योंकि जनरली जब हम नोट्स देते हैं तो क्लास वाले नहीं होते हैं, लेकिन अब जो भी मॉड्यूल के आपको नोट्स मिलेंगे वो क्लास नोट्स होंगे, आफ्टर एवरी मॉड्यूल आपको मिल जाएंगे। क्लास में पढ़ते रहो और मॉड्यूल से पढ़ते रहो, ठीक है। चलिए आप ये बैच जरूर ज्वाइन कर सकते हैं फॉर cgl प्री और मेंस, कोई भी वनडे एग्जाम, क्योंकि मैं जब जीएस करवाता हूं तो मैं बिल्कुल सोच के नहीं करवाता कि मैं cgl के लिए प्रिपेयर करा रहा हूं, मैं हर जर्नलाइज्ड करके जीएस करवाता हूं, ठीक है। तो इसको आप जरूर देख सकते हैं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, Which of the following UNESCO recognized site या डांस फॉर्म। अच्छा डांस फॉर्म पूछा गया है, यूनेस्को के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड किया गया, ये सवाल भी दो से तीन बार आ चुका है, ठीक है। करेक्ट आंसर इसका है कालबेलिया। अब मैं तुम्हें बताता हूं सवाल क्या पूछा गया था। पूछा गया था कालबेलिया को यूनेस्को ने कब रिकॉग्नाइज्ड किया, बे क्वेश्चन था। लगाओ आंसर, क्या रहेगा आंसर, जल्दी से फटाफट से लगाओ, कब रिकॉग्नाइज्ड किया कालबेलिया को। तो आंसर पता क्या रहेगा, एक तो राजस्थान का डांस है और इसको 2010 में रिकॉग्नाइज किया गया था। भाकड़ा और गिद्दा, गिद्दे विच, तो गुद्दा वाला या भाकड़ा वाला कौन सा है, पंजाब वाला डांस हो गया। अब ये जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि दाल खाई, हमने दाल खाई कहां खाई, उड़ीसा में जाके खाई, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा, उड़ीसा रहेगा। ये भी मुझे याद रखना है, बहुत बढ़िया सवाल बनेगा। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो इंडिया के अंदर है, इनमें से बताना है कौन सा पेयर जो है वो सही से मैच नहीं कर रखा, मतलब वही पेयर खराब है, एक पेयर। सबसे पहले मैंने देखा लाल किला 2007, मामला ठीक लग रहा है। सांची स्तूप 1988 कुछ गड़बड़ गड़बड़ लग रहा है। फतेहपुर सीकरी सही लग रहा है। आगरा फोर्ट ये भी सही लग रहा है, भाई यहां कुछ लोचा लग रहा है। क्या कोई मुझे बताएगा कि सांची स्तूप एमपी के अंदर कब रिकॉग्नाइज्ड किया गया था? जल्दी से एक बार आंसर लगाओ। तो जहां 88 है ना वहां पर 89 होगा, तो तुम खुद देख लो कि यूनेस्को के कैसे कैसे सवाल आए हुए हैं।
ठीक है, यूनेस्को के कैसे कैसे सवाल है और कितने बढ़िया सवाल आए हुए हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा भाई? यहाँ पे रहेगा बी आंसर, याद रखो। अगला सवाल देखिएगा, the headquarter of Eastern Railway Zone located, भाई कलकत्ता के अंदर। कोई बच्चा डाउट नहीं कर सकता, ये सवाल इतना आसान कि एकदम नंबर खींच लो यहां से। और ये भी क्वेश्चन गलत कराए तो अपने आप को खींच खींच के मारो वहीं टेबल पे, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, on which of the following city is the headquarter of All India Chess Federation? Chess Federation का पूछा गया है, करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं? चेस फेडरेशन, जल्दी से भाई, तुम्हारे ना आंसर इत, इतने इतने सोते हुए आ रहे हैं, जागो यार जागो, पेपर मेरा है या तुम्हारा, तो जाग के फटाफट से आंसर करो। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा भाई चेन्नई, एकदम से याद कर लो, बहुत प्यारा सवाल। अगला क्वेश्चन, और मुश्किल नहीं है ये वाला सवाल। Tennis federation, tennis federation, football federation, hockey federation, TT federation, सब पता होनी चाहिए। In which of the following country headquarter of International Table Tennis Federation located? Correct answer क्या रहेगा? लोजेन स्विट्जरलैंड करेक्ट है और बिल्कुल आसान। अगला सवाल है, इनमें से कौन सी कंट्री के अंदर हेडक्वार्टर है ओलंपिक कमेटी का? लोजेन स्विट्जरलैंड आंसर, कितना आसान सर, पॉजिटिव लगाओ। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा हेडक्वार्टर हॉकी फेडरेशन का है? क्या सर मैं सेम लगा दूं? सर सेम लगा दो, लोजेन स्विट्जरलैंड, एकदम करेक्ट आंसर। सर देखो क्वेश्चन आते हैं, इतना भी मुश्किल नहीं आते जितना लोगों ने हवा बना रखा है, जितना जीएस को लोगों ने डरा रखा है, यार जीएस में नंबर आ ही नहीं सकते भाई, जीएस मत पढ़ो, ये मत, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर जीएस ढंग से पढ़ के जा रहे हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक अच्छे से करके जाओ, जीएस में नंबर आएगा, गारंटेड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट सवाल देखिएगा, इनमें से कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उस्ताद जाकिर हुसैन तक, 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 तबला बजा दिया। जाकिर हुसैन भाई साहब ने क्या बजा दिया? तबला बजा दिया। क्या ये सवाल मुश्किल था? नहीं था, और ये पिछले बार के cgl में आया था। अगला सवाल देखो, शिव कुमार शर्मा नहीं पढ़ा भाई, यही नहीं पढ़ के गए थे और यही आ गया। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर सितार और संतूर, संतूर रहेगा। अच्छा मैं एक सवाल यहां पूछ सकता हूं, अगर मैं एग्जामिनर हूं और सवाल को मुश्किल करना चाहता हूं, उस्ताद जाकिर हुसैन का जन्म कहां पे हुआ था? सवाल आ गया, उस्ताद जाकिर हुसैन का जन्म कहां पे हुआ था? पता आंसर क्या आएगा? पता पता क्या आएगा? बॉम्बे लगा के आना है, मुंबई लगाओगे तो बुरा मान जाएंगे, बॉम्बे लगाना है, ठीक है। ऐसे ही सेम शिव कुमार शर्मा का जन्म पता कहां पे हुआ था? जे एंड के के अंदर। मैं क्यों लिख रहा हूं, ऐसे ही मन किया लिख दिया, कहीं कोई एग्जामिनर देख ले और ये सवाल बना दे तो फायदा हो जाए। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जो उस्ताद अल्लाह रखा, अल्लाह रखा कौन है? ये जाकिर हुसैन के पापा जी हैं, ये भी तबला, वो भी तबला। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? तबला रहेगा, याद रख लोगे। अगला क्वेश्चन देख लूं मैं, नेक्स्ट सवाल, इनमें से कौन सा म्यूजिशियन है जिसका नाम है शाकूर खान एसोसिएट करता है इनमें से किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ? सितार, सरूद, सरंगी, संतूर, सारंगी है। भाई देखो ये तो याद करने पड़ेंगे, इसका कोई सर पैर नहीं है। अब कोई आदमी कोई शौक है तो आपको तो याद करना पड़ेगा, इस आदमी को ये बजाने का शौक है, ठीक है, ऐसे करके याद करो। वैसे कुछ ट्रिक से याद किया जा सकता है। अगला, इनमें से कौन सा व्यक्ति जो है जिनका नाम है अनोखेलाल मिश्रा जी, क्या बजा रहे हैं?
क्या बजा रहे हैं भाई जल्दी से बताओ। सुरबहार है, सरोद है, सेनाई है और तबला है। सवाल देखने में मुश्किल और आसान दोनों लग रहे हैं, लेकिन अगर पढ़ा है तो सवाल बनेगा और नहीं पढ़ा है तो नहीं बनेगा। ठीक है, लास्ट सवाल में क्या किया हमने, सारंगी लगाया है। अब लगाओ जल्दी से करेक्ट आंसर क्या रहेगा। ठीक है, अगेन ये आदमी भी क्या बजा रहा है, तबला बजा रहा है। तो कितने सारे सवाल तो तबले से ही आए हुए हैं, तो एक एक दिन लग के मेहनत करके तबले वाले सारे याद कर लो ना, कम से कम तबला तो एलिमिनेट करूंगा हर क्वेश्चन के अंदर। अगला सवाल, पंडित स्वपन चौधरी इनमें से किसके साथ एसोसिएट करते हैं? वीणा हारमोनियम है, तबला और बांसुरी है। ये जानबूझ के मैंने सारे एक किस्म के बाहर निकाले हैं, ये भी तबला प्लेयर है। अगला सवाल, भजन सुपोरी related with of the following musical instrument, ये किस इंस्ट्रूमेंट के साथ रिलेट करते हैं? अब तबले को छोड़ देते हैं और संतूर बजाते हैं। किससे रिलेट करेंगे? संतूर से रिलेट करेंगे। अगला सवाल, अच्छा अच्छा बस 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 इत, इत, इतनी गहराई बहुत है। तो ये जितने भी नाम मैंने लिए उनमें ज्यादातर मैंने तबले वाले इसलिए रखे हैं ताकि पेपर में आएगा तो तबला वादक को तक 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 साइड कर देंगे, तबला वादक को साइड कर देंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लें, अगला सवाल पे चलते हैं। इनमें से कौन सा कम्युनिकेबल, कम्युनिकेबल क्या है? हेलो भाई, कम्युनिकेट कर रहा हूं, तो वो हेलो भाई डिजीज भी है, कम्युनिकेट करेगा। डिजीज भी क्या है, कम्युनिकेट करेगा। जैसे मीजल्स हो गया, एचआईवी हो गया, ये सारे क्या है, कम्युनिकेबल है, ये फैल सकते हैं। अब पूछा गया इनमें से कौन सा कम्युनिकेबल है, तो मैंने वैसे बोल दिया है मीजल्स करेक्ट आंसर होगा। स्कर्वी, विटामिन सी की कमी, अस्थमा रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, डायबिटीज इंसुलिन की कमी हो गई, बॉडी के अंदर इंसुलिन की कमी हो गई, और इंसुलिन की कमी से देखो मैं कैसे काम करता है। जैसे मान लो ये इंसुलिन है, ये ब्लड है, इंसुलिन ब्लड पर एक्शन करता है और ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज है उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। जब इंसुलिन कम हो गया तो इस ग्लूकोज का ग्लाइकोजन के अंदर ब्रेकडाउन क्या हो गया, कम हो गया। और अगर ग्लूकोज का ग्लाइकोजन के अंदर कन्वर्सन कम हो गया तो हमारे ब्लड में क्या हो गई, ग्लूकोज शुगर है, शुगर ज्यादा हो गई, तभी तो कहते हैं शुगर ज्यादा हो गई भाई, उसकी इंसुलिन की कमी हो गई, शुगर ज्यादा हो गई। तो इंसुलिन को रिलीज करने की दवाइयां दी जाती है या पेट के ऊपर पैचेस लगाए जाते हैं इंसुलिन रिलीज। जितना इंसुलिन रिलीज होगा उतना ग्लूकोज का कन्वर्सन ग्लाइकोन में होगा और ब्लड के अंदर शुगर का कंटेंट कम होगा। याद रख लोगे। ग्लूकोज इंसुलिन बोलते कहां से निकलती है भाई, बीटा सेल से निकलती है। कहां से? Islets of Langerhans, Langerhans was a founder. ठीक है, ये आपको याद रखना है भाई, पेपर में ये भी सवाल आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a water borne disease. भैया पानी से नहीं फैलता, ठीक है, गंदा पानी पी लिया, गोलगप्पों का पानी पी लिया, भैया ने एक बार नाक में दिया, फिर गोलगप्पों में दिया, फिर तुम्हें दिया, ठीक है, और बाकी डिफरेंट डिफरेंट जगह दिया, तो वो सारी चीजें जो है आपको ध्यान रखने है। गोलगप्पे वाले को भैया ग्लव्स पहनना है, ठीक है, कबड्डी खेलते हुए गोलगप्पे नहीं बनाने हैं। और ये वीडियोस तो मैंने बहुत देखी हूँ भैया, गोलगप्पे वाले कहाँ कहाँ से हाथ डालते और फिर चलो, not water borne disease, typhoid, mumps, polio और कोलेरा। करेक्ट आंसर लगाओ भाई, क्या रहने वाला है, जल्दी से लगाओ करेक्ट आंसर। भाई करेक्ट आंसर इसका रहेगा मम्स। क्या रहेगा? मम्स रहेगा। जनरली हम कहते हैं वाटर बोर्न के अंदर सबसे तगड़ी बीमारी जो फैली डायरिया, पेट खराब, लूज मोशन सब लग जाते हैं, तो करेक्ट आंसर लगा देना है।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल हिमांशु, बिल्कुल मिला जाएगा। अगले क्वेश्चन का आंसर लगाते हैं। Identify the disease caused by the deficiency of vitamin B one. B one की कमी हो गई, बी वन के बहुत सारी कैटेगरी है, B one, B two, B three category चल रही है ना, तो पूछा गया खाली बी वन से कमियां हो रही हैं। ठीक है, तो पहले हम देखते हैं ये वाला आइटम जो है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से है, इसको हटा दो। रिकेट्स विटामिन डी की कमी से है, इसको हटा दो। सिर्फ इन दोनों में ही तो सोचना है, इन दोनों में ही सोचना है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा बेरी बेरी जो है आपको याद रखना है विटामिन बी वन, और ये है विटामिन बी टू की कमी से, याद रखिएगा। बहुत कितना प्यारा सवाल है सर, पेपर में तो आएगा ही आएगा question. Hepatitis caused by, hepatitis किसके द्वारा किया जाता है? ठीक है, पैरासाइट है, बैक्टीरिया है, फंगस है, वायरस है। करेक्ट आंसर मैं क्या लगाऊं? तो जल्दी से लगा दो, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? जैसे जल्दी से लगाओ एक बार आंसर, ठीक है, फटाफट से ताबड़तोड़ लगाओ। कमेंट जो है तुम्हारे बहुत प्यारे प्यारे आ रहे हैं, एकदम दिल छूने वाले कमेंट आ रहे हैं। ठीक है, कम से कम सारे बच्चे जो है सेशन को लाइक जरूर करें, सेशन को लाइक करना सबसे जरूरी है। ठीक है, लगाओ जल्दी से, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? हेपेटाइटिस, पैरासाइट, बैक्टीरिया, वायरस और फंगस, करेक्ट आंसर। अब मैं भी रुक रुक के तुम्हारे आंसर देखा करूंगा, तुम लिख भी रहे हो कि नहीं लिख रहे हो। लगाओ जरा आंसर। ठीक है, ग होगा आंसर, क्या बात है, ग लगा देते हैं, जल्दी से लगाओ भाई जल्दी। हेपेटाइटिस किससे? अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला भी था, वाटर ब्राउन है, ठीक है, कम्युनिकेबल है, जल्दी से बताओ। लाइक बहुत बढ़िया, आंसर लगाओ, आंसर लगाना जरूरी है भैया, आंसर आंसर नहीं लगाओगे तो मजा कैसे लोगे, जल्दी से लगाओ भाई। तो आंसर भाई याद रख लो, वायरस होगा, क्या होगा? हेपेटाइटिस वायरस से है। अगला सवाल, इनमें से कौन सा ऐसी बीमारी है जो वायरस से होती है? हेपेटाइटिस, यस, ओ यार आया नहीं क्वेश्चन, तो वायरस वाला क्वेश्चन जब आया नहीं तो याद तो करना है। ठीक है, कई इसमें है टेटनस है, लेप्रोसी है, रुबेला है, मले, मलेरिया काट दो, प्रोटोजोआ से होता है। चलो भगवान ने एक सुन ली, तीन ऑप्शन रह गए, इनमें डिसाइड करूंगा। ठीक है, टेटनस बैक्टीरियल है, टेटनस क्या हो गया? बैक्टीरियल, काट देते हैं। अब बचे हमारे पास दो, ठीक है, अब हमारे पास बचे दो, कौन सा लगाऊं? ठीक है, लेप्रोसी और रुबेला, सिर्फ दो बचे हैं। आपको आंसर लगाना है ताबड़तोड़ तरीके से, क्या होगा? लेप्रोसी और रुबेला, सिर्फ दो ऑप्शन छोड़े भाई, फटाफट से लगा दो। रुबेला आ रहा है, क्या बात, मतलब जिंदा तो हो तुम, थोड़ा थोड़ा जिंदा हो लेकिन ठीक है। करेक्ट आंसर क्या लगा दो? रुबेला लगा देते हैं।
अगला सवाल, एनीमिया, खून की कमी हो गई डॉक्टर साहब क्या करूं? तो कहता है डॉक्टर कि चुपचाप खून पीना बंद कर दो, तो खून बनने दो उस आदमी का। Anaemia is caused by deficiency of vitamin, कौन से विटामिन की कमी से भैया एनीमिया? विटामिन बी ट्वेल्व, सीधा याद रख लो। नेक्स्ट सवाल चलते हैं, थोड़ी स्पीड बनाते हैं। Kala azar is caused by which of the following organism? Fungi, bacteria, protozoa, virus. Correct answer क्या लगाऊं? सैंड फ्लाई आई काट गई, क्या हो गया? प्रोटोजोआ। अगला सवाल, स्टडी ऑफ स्किन डिजीज, बीमारी हो गई चमड़ी रोग, चर्म रोग, तो कौन सा डॉक्टर देखेगा? डर्मा वाला, डर्मेटोलॉजिस्ट, सीधा याद रख लो। अगला सवाल है, identify the disease caused by monkey, monkey ने काट लिया, कुत्ते ने काट लिया, बीमारी रेबिस की होगी। नेक्स्ट आ जाओ। अच्छा ये वही बता रखा भाई, पूरा ध्यान से देख लेना एक बार, जिसको परचेज करना परचेज कर सकता है, बहुत बेहतरीन बैच ही रहने वाला है, तुमको पहले ही बता दे रहा हूँ, ठीक है। और इसका रिव्यू आप बच्चों से ले सकते हो कि बैच कैसा रहा है या इससे पहले वाले बैच कैसे रहे हैं। थोड़ा लेट को अगर मैं छोड़ दूं, जो कि इस बैच का ऑर्डर नहीं होने वाला है, बाकी हर बच्चे से आप रिस्पॉन्स ले सकते हैं कि कैसा बैच रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आता है, अच्छा ये सवाल मुझे बहुत प्यारे लग रहे हैं। क्या सवाल है? यूडिनामिक्स सेलोपेसिस, नाम ही ऐसा है, साइंटिफिक नेम है किसका? किसका ना साइंटिफिक नेम है भैया? उड्डा उड्डा रे कबूतर मेरे, तो वो वाला डांस ऐसा नहीं कर पाएंगे, लेकिन कुछ कुछ वैसे ही पक्षी दिखता है, ठीक है, कियोल, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, बोस म्यूटस साइंटिफिक नेम किसका है? तो जिसके सामने हम पहाड़ों में जाते हैं फोटो खिंचवा के आते हैं, याक। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? वाइल्ड याक जो है हमें करेक्ट आंसर लगाना है। अगला सवाल देख लेते हैं, scientific name of dash, citrus आ गया ना, सिट्रस, खट्टे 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 आइटम, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ऑरेंज, ऑरेंज यहां पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट आ जाओ, पिस टू कूला यूप्रेटिया साइंटिफिक नेम है किसका? तोते का। मिट्ठू करेक्ट आंसर रहेगा, मिट्ठू करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट सवाल देख लिया जाए, कैप्रा हिक्रस कॉमनली नेम किसका है? भाई याद रख लेना, ये प्यारी सुंदर बकरी का है। अच्छा मैं तुम्हें साइंटिफिक नेम ना आते हैं और मैक्सिमम जो रिपीट ही आते हैं, बहुत बार नए नहीं देखे गए, ठीक है, तो इन पुराने को भी देख लो। सर क्वेश्चन दिख नहीं रहे इंग्लिश में, ऐसा है क्या इंग्लिश में दिख नहीं रहे? ये ऊपर वाले इंग्लिश ही तो चल रहा है। अगला सवाल देख लूं मैं, नेक्स्ट सवाल देखो, आ डांस वाला आ गया, ये तो तुम्हें सबसे ज्यादा पसंद होगा कि भरतनाट्यम डांस जो है इनमें से किस स्टेट से बिलोंग करता है। देखो ये सवाल पूछा गया है, ये है आम जिंदगी, मेंटो जिंदगी क्या है? भरतनाट्यम को दोबारा से पुनर्जीवित किसने किया? पहला नाम होगा कृष्ण अय्यर, ये पहला नाम है, और दूसरा नाम है रुक्मणी देवी आर्दुंगले, ठीक है। ये दो नाम आपको याद रखने हैं जिन्होंने भरतनाट्यम को पूरा जो जीवन जो है इन्होंने ही दिया, याद रख लोगे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा भाई? करेक्ट आंसर क्या रहेगा? तमिलनाडु रहेगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश आ गया कुचिपुड़ी, ठीक है। केरला से आ गया मोहिनीअट्टम और कथकली। ये एकदम रिपीट वाले सवाल हैं, रिपीट वाले।
ठीक है, इंग्लिश में। अच्छा स्क्रीन थोड़ी ऊपर हो जा रही है, ऐसा है क्या? मोबाइल देख लो कहीं ऊपर इधर उधर तो नहीं जा रहा है, क्योंकि स्क्रीन तो फिक्स है एकदम। ठीक है भाई, याद रख लोगे, हाँ या ना। कुनीथा एक डांस फॉर्म है, क्या नाम है? कुनीथा, ये कर्नाटक की तरफ पाया जाता है। कुनीथा कहां पे? ये कर्नाटक के अंदर। अगला क्वेश्चन देख लिया जाए, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। वर्गीज डांस परफॉर्म्ड किया जाता है दशहरा के त्योहार पे, एक स्पेशल डांस फॉर्म होता है किस राज्य के अंदर? क्वेश्चन बहुत अच्छा है। वर्गीज डांस रिपीट है लेकिन अच्छा सवाल है, आंसर लगाओ जल्दी से। वर्गीज कहां पे किया जाता है? तो करेक्ट आंसर रहेगा परफॉर्म किया जाता है कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है, रतवाई एक डांस है, एसोसिएटेड है कौन सी ट्राइब के साथ? मेवाती है, खासी है, जतपुज है और भील है। आंसर मेवाती। और ये क्वेश्चन तीन से चार बार रिपीट है, इतना प्यारा सवाल तीन से चार बार रिपीट है। ठीक है, याद रख लोगे। आगे सवाल देखें, नेक्स्ट देखिएगा। Which of the following dance form is derived from martial art? आप ना एक लिस्ट बना लो और उसमें लिख लो मार्शल आर्ट की ये डांस है। अब पूछा गया इनमें से कौन सा है, चलो भाई मार्शल आर्ट देख लें भाई। साउ डांस जो है एकदम करेक्ट है, आंसर रहेगा इसका झारखंड की तरफ, वेस्ट बंगाल की तरफ, उड़ीसा की तरफ ये मार्शल आर्ट डांस किया जाता है। और ये अच्छा सवालों में से एक है। झोरा कहां पर है? उत्तराखंड का डांस है। भरतनाट्यम तमिलनाडु का डांस है। घूमर डांस राजस्थान का डांस है। कम से कम स्टेट आपको मोटी मोटी हर एक डांस फॉर्म की याद होनी चाहिए। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। कोल कली, क्वेश्चन रिपीट है। कोल कली एक ट्रेडिशनल फोक डांस है, इनमें से किस राज्य का? ताबड़तोड़ आंसर लगाओ। कोलकली कहां का है? तो भैया याद लगा के और ताबड़तोड़ आंसर लगाओ। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? केरला का आंसर रहेगा। क्या रहेगा? केरला का। ठीक है, याद रख लोगे। मोहिनीअट्टम, कुचिपुड़ी, कथकली, केरला, आंसर लगा दो। नेक्स्ट आता है, इनमें से कौन सी कम्युनिटी सिक्किम की एक फोक डांस करती है जिसको बोलते हैं चुफट? ये क्वेश्चन भी दो से तीन बार। इस बार का एक सवाल आया था बैम्बू डांस, बैम्बू पकड़ पकड़ के डांस करेंगे। चीरा डांस, ची C H E R A W, चीराओ लिख दो, चीरा लिख दो, एक ही बात है। तो सवाल पूछा गया कौन सी ट्राइब है, आंसर लगाओ जल्दी से। बहुत बढ़िया, सिक्किम की ट्राइब लेपचा, सिक्किम की ट्राइब, ये क्वेश्चन भी आ चुका है, आंसर याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट है बागुरुम्बा एक बोडो कम्युनिटी का डांस है, किस कम्युनिटी का है? बोडो का। क्वेश्चन अगली बार पेपर में यही आएगा, क्वेश्चन आएगा बारुम्बा, बारुम्बा जो है किस कम्युनिटी का डांस है? बोडो का है। असम में मनाया जाता है, ये हो गया दूसरा। ठीक है, क्या है भाई? अच्छा मैं बोले ही जा रहा हूं, आंसर बोले ही जा रहा हूं, डांस है, डांस है। ठीक है, मैं आपको फिर से कह रहा हूं ये पेपर में सवाल आ सकता है।
ठीक है, आगे चलें, आगे सवाल देखते हैं। देखो ये सवाल पूछा गया है, देखो मैंने आपसे पूछा था ना, ऑप्शन में दिया हुआ है और इसका मतलब होता है बैम्बू डांस, बैम्बू डांस, ये पेपर में आया था सवाल, ठीक है। इसका आंसर है कि नहीं ये आपको डिसाइड करना है। इनमें से कौन सा डांस जो है मिजोरम के अंदर, तो ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा गया है कि ये कहां पर किया जाता है, तो मिजोरम में किया जाता है। वैसे ऑलमोस्ट ये सारे डांस मिजोरम के ही हैं। Participated exclusive by village guest, मान लो तुम गांव में गेस्ट के रूप में तुमसे धक्के से डांस कर, अरे नहीं आता मुझे, कर कर चुपचाप, तो वाला डांस है, आपको बताना है कौन सा होगा। खुल्लाकम, सेलम और सोलाकिया या चिरवा। आंसर क्या लगाऊं? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा खुआलम। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको याद रखिएगा, एक नंबर का सवाल है, ठीक है। cgl 23 का पेपर लीक हो गया है, अच्छा 23 का कहां कहां से पता चला बाबू, कहां से पता चला, किसने बताया आपको? ये इंपॉर्टेंट खबर आपके पास कैसे पहुंची? ठीक है, अगला क्वेश्चन देखूं मैं, नेक्स्ट सवाल देखिएगा। बंद पत्थर, पत्थर लो, पत्थर को बंद कर दो, डब्बे में बंद किया। एक form of theatre dance perform किया जाता है, इनमें से किस राज्य के अंदर? पत्थर बंद करना है और फिर खेलना है। क्या आंसर लगाऊं? जल्दी से लगाओ सारे बच्चे फटाफट से, ताबड़तोड़ आंसर लगाना चाहिए, ठीक है। तो देखो ये पत्थर वाला गेम जो है ना ज्यादा कहाँ खेला जाता है, ये कश्मीर की तरफ ज्यादा खेला जाता है, ठीक है। तो वैसे ही थोड़ा सा लिंक जो है आपके दिमाग में बैठ जाएगा तो आंसर आ जाएगा कि कश्मीर हमको लगाना है। नेक्स्ट सवाल आता है, मैं माता एक पॉपुलर डांस है कालकोई कम्युनिटी का, आपको ये कम्युनिटी याद रखनी है, कालोई मैं माता पूछा गया किस राज्य के अंदर। अगली बार ना क्वेश्चन बिल्कुल ऐसी बनेगा, बस ये लिखा होगा मैं माता इस राज्य के अंदर कौन सी कम्युनिटी के डांस को परफॉर्म करती है, बस इतना सवाल आएगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? त्रिपुरा। सर देखो डांस फॉर्म नॉर्थ ईस्ट के जितने बेहतरीन ढंग से कर सकते हो उतने अच्छे से करके जाओ, और साउथ के, नॉर्थ के इतने ज्यादा नहीं आते, लेकिन साउथ और नॉर्थ ईस्ट बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखें, क्वेश्चन है थोड़ा export dance belong to which of the following state, Sikkim, Haryana, Andhra Pradesh, Himachal Pradesh. Correct answer क्या लगाऊं? जल्दी से लगाओ। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? हिमाचल प्रदेश जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। याद रख लोगे, थोड़ा क्या है, एक डांस फॉर्म है, परफॉर्म किया जाता है किसके द्वारा? हिमाचल प्रदेश के लोगों के द्वारा। नेक्स्ट देखिएगा, अगला सवाल है विया होला गिद्दा, गिद्दे विच जद मैं नच्चा, तो गिद्दे आ गया, शादियों में किया जाता है, कहां पर करेंगे भाई? सीधी सी बात है, गिद्दा डांस जो है पंजाबी लोग खूब कर रहे हैं। अगला सवाल नेक्स्ट देखो, पोष मेला डिस्प्ले, लोकल आर्टिशन डिस्प्ले करते हैं, एक फोक डांस, म्यूजिक, खाना, कल्चर सब मिलेगा। ऐसा मेला है, खाने का प्रोग्राम है, डांस का प्रोग्राम है, ठीक है, सब प्रोग्राम फिट है। तो पूछा गया इनमें से किस राज्य में? Gujarat, Rajasthan, West Bengal, Uttarakhand. Correct answer में क्या लगाऊं? तो करेक्ट आंसर रहेगा वेस्ट बंगाल। जब भी मैं वेस्ट बंगाल पढ़ता हूं ना, मेरे दिमाग में आता है बक्सा, मैंने एक ट्रिक से याद किया था, बक्सा नेशनल पार्क है जो वेस्ट बंगाल में, याद रखना, न्यूरा मिलेंगे तुम्हें वेस्ट बंगाल में। अगला सवाल, डैश ट्रेडिशनल म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है लिम्बो कम्युनिटी का। अगला सवाल, ये लिम्बो कम्युनिटी कहां मिलती है? सिक्किम में मिलती है। अब पूछेंगे इनमें से कुछ बताओ, कुछ समझ आ रहा है? सर सबको नया नया सा लग रहा है, सबको नया नया सा लग रहा है। वैसे करेक्ट आंसर क्या है? तेयप बुरुंग है। नॉर्थ ईस्ट के सवालों का कोई सर पैर नहीं है, आपको याद करने ही पड़ेंगे। अगर प्रीवियस ईयर कर सकते हो तो बहुत बढ़िया है, गूगल करके ज्यादा धक्के खाने की जरूरत नहीं है, प्रीवियस ईयर अच्छे से कर लो, ज्यादा फायदा होगा। ठीक है, याद कर लोगे। जैसे अभी ये क्वेश्चन पूछा गया, मुझे मुझे एक्चुअल में ये सवाल जो है बहुत अच्छा लगा। देखो एक एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ये सारे म्यूजिकल जो है इंस्ट्रूमेंट नहीं है, जैसे ये है चटके, ये रिप्रेजेंट करता है रोमांस को, ठीक है। नो मैटी, नो मैटी कहां मनाया जाता है? ये त्रिपुरा के अंदर किया जाता है, सिक्किम और त्रिपुरा वाले लोकेशन भी किया जाता है। बाकी ये जो सिली है ये भी सिक्किम के अंदर है, ऑलमोस्ट सारे सिक्किम के अंदर है, लेकिन ये वाला ये मैंने कहीं एक्चुअल में पढ़ा था इसके बारे में, रिलेटेड विद रोमांस है, ठीक है, प्यार मोहब्बत के गाने हैं, याद रख लेना। अच्छा कोई मुझे बताएगा कि लव हार्मोन किसे कहा जाता है? ऐसी दिमाग में आ गया, मैं कहा चलो पूछ लेता हूं। लव हार्मोन मतलब ऐसा हार्मोन जो लव के लिए जाना चाहता है, कोई बताएगा मुझे बच्चा? ठीक है, जल्दी से, जो डाउट है पूछते रहो, कमेंट देखता रहूं मैं बता दूंगा, ठीक है। जल्दी से बताओ, लव हार्मोन, क्या ये हार्मोन तुम्हारे पास है? हाँ है। जल्दी से बताओ कौन सा हार्मोन, क्या इस हार्मोन को अभी के लिए मार देना है? अभी के लिए मार देना है, एग्जाम से पहले इसको मार दो फिर जिंदा कर लो, लेकिन अभी फिलहाल के लिए ऑप्शन तो अरे यार ऑप्शन के बिना बताना है, ऐसा हार्मोन ऑप्शन के बिना बताना होता है यार, ये तो प्यार भरे हार्मोन तुम्हें नहीं पता, बाकी बातें बातें भूल जाओ। आदमी दारू के गिर जाता है, कौन सा पार्ट काम करना बंद कर देता है? दिमाग का पार्ट हमने याद किया था, अब इसको याद ऑप्शन की जरूरत है? नहीं जरूरत है, ठीक है। नाम क्लिक नहीं कर रहा, चलो मैं बताता हूं तुम्हें, ऑक्सीटोसिन है, ऑक्सीटोसिन है, इसे ही बर्थ हार्मोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बर्थ हार्मोन। जब पैदा होता है ना, तो जब बच्चे को बाहर आता है तो हमारे जो फीमेल्स के लिए ये हार्मोन रिलीज हो जाता है, तो बर्थ के टाइम पे इनके यूट्रस को रिलैक्स कर देता है, ठीक है। तो यही हार्मोन है। जब हम फिल्मों में देखते हैं कोई किसी को गले लगता है तो प्यार आ जाता है, ये निकलता है, ये निकलता है। कोई किसी को किस करता है तो कौन सा, तो आज के बाद तुम साइंटिफिक तरीके से बात करोगे। कोई किसी को कडल कर रहा है, ये हार्मोन, समझ गए मेरी बात? कोई किसी को देख के अट्रैक्ट हो रहा है, कोई गलत काम कर रहे हैं तो कौन सा हार्मोन निकला है? एड्रीनल।
डर, फियर, फ्लाइट, फाइट, तीन एफ कौन सा हार्मोन है? एड्रेनलिन का पार्ट है। फोर एस हार्मोन, स्ट्रेस हो गया भाई, स्ट्रेस हो गया, सॉल्ट को सेटल करना है। फोर एस हार्मोन भी एड्रेनलिन है, याद कर लो, ठीक है। मैंने पढ़ा, अच्छा मैंने पढ़ा नहीं, सॉरी सॉरी रह गया होगा, मैं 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 इस लव हार्मोन में खो गया था, फिर मैं बताने में लग गया था, ठीक है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट आ गया कांदियन डांस, एक कॉमन डांस है, किस देश का बताओ? ये देशों में उतरा है, अपने देश के हमें याद नहीं हो रहे, दुनिया के देश हमें गिनवाने लग गए हैं। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर लेगा श्रीलंका। श्रीलंका में बौद्ध धर्म को प्रमोट करने गए थे? हाँ गए तो थे। कौन गए थे? अशोका के बच्चे गए थे भाई, अशोक। अच्छा अच्छा, अपने बच्चों को बोले जाओ प्रमोट करके आओ। लड़के का नाम महिंद्रा, लड़की का नाम संगमित्रा। करे बेटा तथास्तु, जाओ और बौद्ध धर्म को प्रमोट करके आओ। ये क्वेश्चन ऐसे आया था कि बौद्ध धर्म को पहली बार इंडिया से बाहर किसने प्रमोट किया था? उन दोनों ने प्रमोट किया था, ठीक है। और अगर बात करें अशोका बौद्ध धर्म को लेकर बाहर कब घूम के आया था? नेपाल घूम के आया था, जो रुमनदेई इंस्क्रिप्शन है ना लुम्बिनी में, वो अशोका के टाइम का है, ठीक है जी। अगला सवाल देखते हैं, to which state does the traditional folk dance Gotipua belong? ये गोतीपुआ कहां से बिलोंग करता है भैया? ये उड़ीसा से बिलोंग करता है। कहां से? उड़ीसा से, याद रख लोगे। अगला क्वेश्चन है, which of the following dance form Rajasthan? Rajasthan का डांस है जुहाल, दापू, कुमी, मरुन। भाई इतना डिटेल में कैसे याद करेंगे? ऐसा लग रहा है लोकल बता रहे हैं, गली में आगे डांस चल रहा है, नाम बताओ क्या है। मैं बता रहा हूं हम अपनी स्टेट में रहते हैं, कोई डांस परफॉर्म कर रहा होगा ना, तुमसे पूछ रहे कौन सा डांस कर रहा है, तुमको डांस चल रहा है भाई, ये तो नहीं पता कौन सा डांस है, ठीक है, तो उसी हिसाब का डांस है ये। बताओ जल्दी से करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा जुलान। कौन सा रहेगा? जुलान। याद रख लो भाई, जुलान डांस हमें याद रखना है, ठीक है। जो ये मरूनी डांस है ना, मरूनी डांस, ये सिक्किम में देखा जाता है। कहां देखा? सिक्किम में। बहुत बढ़िया जी। कलिंगा वॉर दो सौ इकसठ, कलिंगा वॉर की अगर मैं बात करूं, कलिंगा वॉर में बहुत सारे लोग मारे गए थे, इतने लोग मारे गए कि उसका दिल पिघल गया, कह रहा अब मैं कोई नरसंहार नहीं करूंगा। तो एक सवाल आया था, अगर आप रिलेट कर पाओ तो, पहले जब युद्ध होता था ना तो बिगुल बजता था, चलो युद्ध चालू। अशोका ने बोला कि अब से ना मेरे यहां वो बिगुल नहीं बजेगा, मेरा जब भी बिगुल बजेगा वो धर्म होगा। बैरी घोष को धम घोष में कन्वर्ट करना है। ये बात एक शिलालेख के ऊपर मेंशन है। इनकी चौदह बड़ी बड़ी शिलालेख थी, इंस्क्रिप्शन थी, उनमें से किस शिलालेख के ऊपर ये बात लिखी गई है। अगर कोई रिकॉल कर पा रहा है तो कमेंट सेक्शन में आंसर कर दे, ठीक है। सर मैंने cgl दिया है बट हुआ नहीं, अब मैं तेईस वाले cgl में कैसे पढ़ूं, बहुत डिमोटिवेट हो रही। देखो अगर कोई आदमी डिमोटिवेट होता है तो वो किस लिए डिमोटिवेट, रीजन रीजन पकड़ो।
कि मैंने मेहनत करी थी, मेरा हुआ नहीं, तो मेहनत खराब थोड़ी गई है, मेहनत करी है लेकिन वो कम हुई है। उस मेहनत को सही करने का टाइम यही है। मतलब अगर तुमने अब मेहनत नहीं की ना, ये मेहनत जो वेस्ट की वो तो गई है, ये जो टाइम है ये भी वेस्ट होगा। और फिर हम कहेंगे यार 24 में बहुत डिमोटिवेशन, डिमोटिवेशन लेवल डबल। तो तुम इसको दूसरे एस्पेक्ट पे देखो कि मैंने स्टार्टिंग कर ली है, अब मुझे वो रेस पूरी करनी है और बस अगली रेस तक तो जाना ही नहीं है। तो अपने मोटिवेशन आएगी कि तुम और हजारों लोगों से, लाखों लोगों से आगे हो जो अभी शुरू कर रहे हैं, तुमने शुरू कर ली है, तो मेरे पास गोल्डन टाइम है कि जो शुरू कर रखा है उसको कंप्लीट करने का। तो डीमोटिवेट नहीं होना है, अपने आप को मोटिवेट रखो। दूसरे एंगल से, एंगल बदल के देखो, चीजें तो वही होती है, बस हमें एंगल बदल के देखना होता है ना। हर सिक्के के दो पहलू, वो कहानी पुरानी है, अच्छे के साथ बुरा, बुरे के साथ अच्छा जुड़ा हुआ है। हम क्या देख रहे हैं बात उसके ऊपर है। मैं कह रहा हूं कि मैं लाइव पढ़ा रहा हूं, मैं चाहता हूं 100 लाइव आए, 200 आए, 500 आए, 1000 आए, नहीं आए तो मैं क्या कहूं कि कोई बात नहीं भाई, बहुत बुरा हुआ यार, लाइव नहीं आए। ठीक है, लगता है ऐसा कि आने चाहिए थे, पर कोई बात दूसरे एस्पेक्ट में देखते हैं कि जितने बच्चे आ रहे इन्हीं का सिलेक्शन करवा दूं, इन्हीं के साथ बल्ले बल्ले कर लें, तो ऑटोमेटिकली मेरा भला हो जाएगा, तुम्हारा भला हो जाएगा, दोनों का भला हो जाएगा। जब मेरे पढ़ाए हुए बच्चे सेलेक्टेड होंगे तो मुझे क्यों नहीं अच्छा लगेगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। समझ रहे हो मेरी बात? है, ऐसे देख लेते हैं, देखने की बात है। खुशियां अपने हाथ में ढूंढनी, दूसरों के ऊपर मत ढूंढो। और जब भी डिमोटिवेट होते हैं ना, अपने मम्मी पापा को देखो, सबसे तगड़ी मोटिवेशन आएगी। ऐसा नहीं है तुम डिमोटिवेट, मम्मी पापा रोना आ रहा है बड़ा तुम्हें देख के, साले क्या कर रहा है हमें देख के रो रहा है, तो वैसा भी नहीं करना है। उनको देखना है मतलब उन्होंने जिंदगी में क्या किया, हमारे लिए क्या सोचते हैं, कितनी मेहनत की, तो फिर तुम्हें मोटिवेशन आएगी। ठीक है, एकदम मोटिवेट रहोगे अगर चीजों को अच्छी निगाह से देखोगे। अगर निगाह गलत कर दी तो मामला फंस जाएगा। देखो जी, अब दापू जो है आंध्र प्रदेश, सिक्किम का नृत्य है, ठीक है, और बचा हमारा कुम्मी नृत्य, तो ये तमिलनाडु वाले रीजन का है। मैं तुम्हें बता रहा हूं, सिर्फ तुम्हारा नजरिया है जो तुमको मोटिवेट करता है और डिमोटिवेट करता है। उस नजरिए को थोड़ा सा बदल के देखो सर, बहुत फायदा होगा। और ये बात ना मैं बिल्कुल साल के पहले टाइम में तुमसे बोली थी, और मैं पहले भी बोलता आ रहा था कि हर बच्चा अपनी लाइफ के अंदर आर्स को मत देखो, आप अपनी लाइफ को डिसिप्लिन करो कि मुझे आज इतना करना है और मैं इतना करके ही सोऊंगा। रोज का टारगेट रोज रखो। वो लंबे लंबे टारगेट वो फेंके जा रहे हैं बच्चे में बच्चा, हमें भाई तेरा टाइम टेबल बन गया, हाँ बन गया बन गया, कितना यार मैंने ना एक हफ्ते का बना दिया और पॉलिटी उसमें खत्म हो गई है। तूने यार मैंने मैथ का बनाया 15 दिन का, उसमें मैथ की ये चैप्टर खत्म हो रहे, यस यस भाई तू कर रहा है, हाँ मैं मैथ कर, एक दिन बात है दूसरे दिन भाई मैंने कहा यार मम्मी ने कहा था ना वो सामान लेके आना है, तो वहां जा रहा हूँ मैं आके देखूंगा, तेरा हो गया भाई आज तो नहीं हुआ, कल नहीं हुआ, छुटता चला जाएगा।
एक एक दिन का टाइम रखो, आज मुझे इतना करना है और मैं इतना ही करूंगा, कल मुझे इतना करना है मैं इतना ही करूंगा। रोज का टारगेट, छोटा टारगेट, अचीवेबल टारगेट। जब टारगेट पूरे होते हैं ना, उसकी खुशी तुम्हें अगला टारगेट पूरा करने में हेल्प करती है। एक हफ्ते का टारगेट है, एक हफ्ते बाद खुशी होगी भाई, इतनी लंबी खुशी नहीं चाहिए। रोज का टारगेट रखो, आज का इतना है तो उतना ही करूंगा, कल इतना होगा तो इतना करूंगा, ठीक है। तो ध्यान रखो, चीजें वही हैं, तुम्हें उसको एक ऑर्डर में अरेंज करना है। ऐसे बिखरा हुआ तुम्हारे सामने एक सब्जेक्ट है अपने, ये cgl बिखरा हुआ है, मैं सारा cgl कर लूंगा ना, मैं इस cgl का ये टुकड़ा पहले करूंगा, ये टुकड़ा पहले करूंगा। आप किसान को देखते हो, किसान जब खेत जोतता है या खेत कर, में काम करता है तो वो ना उसको बांट लेता है, इस पोर्शन को पहले जोतूंगा, फिर इसको जोतूंगा, फिर इसको जोतूंगा। क्या वो ऐसा सारा मिक्स करता है? अब मैं ये यहाँ जोत लिया, आखिरी में लगाया, फिर मैंने बीज यहाँ दे दिया, फिर यहाँ, ऐसा तो कुछ पता ही नहीं चलेगा ना। और यही तो हम बच्चे सब कर ही रहे हैं। आज मैंने ज्योग्राफी उठा ली, कल पॉलिटी उठा ली, फिर परसों हिस्ट्री उठा ली, परसों साइंस उठा ली, फिर करंट अफेयर, अरे सर बायो नहीं हुई, बायो उठा लेता हूँ आज, अरे सर हिस्ट्री नहीं हुई, हिस्ट्री उठा लेता हूँ। एक ऑर्डर में चलो, चीजें सही होंगी। दुनिया के बहकावे मत आओ, दुनिया वही है जो कहेगी <laughs> हमारी बात सुन रहा था, हो गया ना फेल, वही है वो, उनके चक्कर में नहीं पड़ना है। हर बच्चे का हिसाब, दिमाग करने का तरीका अलग है, उस टेक्निक को फॉलो करो जो तुम्हारे लिए बेस्ट है। अच्छे से करोगे चीजें अच्छे से होंगी। हाथ पैर, जैसे हमारे एकदम देसी में बोलते हैं भाई, जैसे मेरी मम्मी कहती मेरे को कि कोई चीज कर, उसको देख के ना हाथ पैर मत फुलाया कर। हाथ पैर फुलाने का मतलब है कि अरे ये भी कर लूंगा, ये भी कर लूंगा, कैसे कर लूंगा मैं। और ना ये हर बच्चे को जानता हूं मैं, बैच चल रहा होगा बायो का, सर हिस्ट्री कब कराओगे? अच्छा अब चल रही हिस्ट्री क्लास, सर पॉलिटी कब कराओगे? अब वही बच्चा पॉलिटी चल रही है, सर केमिस्ट्री कब कराओगे? तो वो जो चल रहा है उस समय को जीना ही नहीं चाहता है, वो उसको जीना चाहता है जो आगे आएगा। जो समय है यही जियो, अच्छे से करो, रोज का काम रोज करो, मजा आएगा। ठीक है भाई, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन आ गया, पैथनी एक फॉर्म फ्रॉम महाराष्ट्र, क्या है? डांस है, टेक्सटाइल भी है, एग्रीकल्चर क्लास है। अब सीधी सी बात, हम डांसेस के बारे में पढ़ रहे हैं तो डांस ही होगा ना, ठीक है, लेकिन नहीं, ये क्या है? टेक्सटाइल वीविंग है, याद रखो क्या है? टेक्सटाइल वीविंग है। नेक्स्ट सवाल है, पंथी एक डांस फॉर्म है, इनमें से किस? अभी तुमने पंथी के बारे में पढ़ा था? नहीं, हमने थोड़ा अलग पढ़ा था। अब क्या पढ़ रहा हूं, पंथी कहाँ का है भाई? छत्तीसगढ़, याद रख लो, छत्तीसगढ़ का होगा करेक्ट आंसर। ठीक है, कौन सी पोस्ट प्रेफर कर रहे हो? मेरा इग्नोर नहीं, नहीं इग्नोर नहीं कर रहा हूं। कौन सी पोस्ट प्रेफर कर रहे हो?
तुम ना रैंक ले आओ, बस पोस्ट मिल जाएगी। <laughs> पहली रैंक ले आओ, मनपसंद पोस्ट ले लो। अगला सवाल, which of the following tradition theatre of Jammu and Kashmir जो है इसमें पूछा गया है, एक ट्रेडिशनल थिएटर है जम्मू एंड कश्मीर का, जैत्रा, माच, स्वैंग, बंद पत्थर। ये बंद पत्थर तो हमने पढ़ा था ना, हाँ यहीं पढ़ा था, लेकिन वो क्या कहना चाह रहा है, वो यही तो कहना चाह रहा है, ये सवाल रिपीट है तो मतलब आता है हम लोगों को, ठीक है, हम लोगों को आता है। जैत्रा कहाँ है, ये वेस्ट बंगाल का है, याद रखो, ठीक है। स्वांग ये हरियाणा का है, हम सांग कहते हैं, लिखा जाता स्वांग है, ठीक है, याद रख लोगे। जो मास डांस है वो राजस्थान का है। शायद तुम लोगों को समझ आती है कि हमारे यहाँ ऐसे कहते हैं, जो ज्यादा ओवर एक्टिंग कर रहा होता है ना, तो हमारे एकदम हरियाणा में बोलते हैं ज्यादा ना माचिए। माचिए का मतलब क्या होता है, ज्यादा एक्टिंग मत कर। तो माच मेरे को ऐसा लगता है ये वो वाला डांस है जिसमें थोड़ा सा ओवर एक्टिंग ज्यादा है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, which of the following is not correctly match, सही से मैच नहीं है। अच्छा यही हो गया सही से मैच, ये केरला होना चाहिए था तो ये गलत हो गया, करेक्ट आंसर क्या रहेगा, ए रहेगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, Natyanjali dance pay tribute to which of the following, भैया शिवजी जी को ट्रिब्यूट दी गई है इस डांस में, नृत्यांजलि याद रखेंगे। In which of the following dance women dance like a parrot, वैसे तोते की तरह नाचती है, नहीं नाचती, अच्छा भी नाचती है बुरा भी नाचती है, लड़के भी ऐसे नाचते हैं, ऐसे ऐसे कमेंट नहीं करना है, लड़कियां भड़क जाएंगी, तोते की तरह कह दिया, चाहे वो अच्छे पर्सपेक्टिव में बोला मैंने कि तोता बहुत बढ़िया नाचता है, ऐसे नाचते नहीं, सब लोग तोते की तरह नाच रहे हैं, एकदम कवर मार दो, ठीक है। तो सवाल पूछा गया है कि औरतें जब तोते की तरह नाचती हैं तो कौन सा नाच करेंगी, ठीक है, कौन सा नाच करेंगी, तो करेक्ट आंसर होगा सुआ, सुआ नृत्य करेंगी, तोते की तरह नाचना है। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा इंडियन स्टेट जो है गमोचा, देखो हमारे यहां बोलते हैं गमछा, हाँ, यूपी हरियाणा में गमछा बोलते हैं, गमछा, और कई कई पटका भी बोल देते हैं, गम पटका वैसे जनरली सरदार वाले होते हैं, लेकिन हम लोग गमछा बोलते हैं, वो आता है ना यहाँ पे बांधने का, साफा भी बोल देते हैं कई लोग, ठीक है। तो पूछा गमछा या गमोचा कहाँ का सिंबल है, ये असम का है, थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, वैसे इनका रंग बिरंगा सा है, हम लोग जनरली व्हाइट वाला ज्यादा ले लेते हैं, ठीक है भाई, क्लियर, मजा आएगा वो सबको, हाँ या ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है लेशाल पट्टू एक फोक डांस है, इनमें से किस राज्य का, केरला, नागालैंड, कर्नाटक, गोवा। करेक्ट आंसर मैं क्या लगाऊं, जल्दी से हर बच्चा आंसर लगा दे, करेक्ट आंसर क्या रहने वाला है। करेक्ट आंसर आएगा भाई नागालैंड, एकदम याद कर लो, बिल्कुल मजेदार सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, in which of the following state is Ponung folk dance practice, ये पोनुंग नृत्य किया जाता है कहां पर, मणिपुर, अरुणाचल, सिक्किम और असम। लगाओ आंसर कहां पे होगा, करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश, आपको याद रखना है। कौन सा है, पोनुंग फोंग। देखो भाई तुम्हें डांस फॉर्म के बहुत अच्छे सवाल आज सारे करवा रहा हूं मैं। In which of the following state is Tarnetar fair, मेला लगा हुआ है, कहां पर लगा हुआ है, गुजरात, मध्य, तेलंगाना, मनी, गुजरात में लगा हुआ। कहां लगा होगा, गुजरात में। बहुत बढ़िया सवाल। मेले, मंदिर, मॉन्यूमेंट, डांस, मार्शल आर्ट, एकदम सवाल आने ही आने हैं, इसको आप बिल्कुल भी छोड़ के नहीं जा सकते, ये पेपर में आएगा ही आएगा।
ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखें, अगला क्वेश्चन है, in which of the following state Me Dam Me Phi festival जो है अपने पूर्वजों को याद करके त्योहार मनाया जाता है। कहां पर मनाते हैं ये त्योहार? मनाते हैं असम में। मैंने क्या कहा था, नॉर्थ ईस्ट के क्वेश्चन भर भर के आ रहे हैं, तो ये वही सवाल आ रहे हैं। कसम से इसको अगर याद कर लिया ना बहुत फायदा होगा नॉर्थ ईस्ट के। ठीक है, मी दम मी फी। नेक्स्ट आओ, नेक्स्ट है घुमोट, एक इंडिजीनियस ट्रेडिशनल परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट है, इनमें से किसका? गिमिट, ये ना वो सरंगी सी है एकदम, पी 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 ऐसे बज जाती है। तो आपको बताना करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा गोवा। घूमुट से यहाँ गोवा के अंदर कोई घूंघट नहीं करता, सब घूंघट साइड करके ही आते हैं, तो गोवा होगा। नेक्स्ट आता है बालरी, एक पॉपुलर फोक सॉन्ग है जो किसानों के द्वारा गाया जाता है जब अपने खेतों में काम करता है। यार मुझे लगता है अब तो ये ट्रेंड भी चला गया होगा, वो पहले के किसान आते थे जो खेतों में गा रहे, अरे गाते हुए सब खेती बाड़ी कर रहे हैं, अब तो कुछ नहीं होता होगा ऐसा। पूछा राजस्थान, महाराष्ट्र, हिमाचल और बिहार, करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं? लगाओ जी फटाफट से, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा भाई महाराष्ट्र। क्या रहेगा? महाराष्ट्र। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, the longest irrigation canal in India, Bharat की सबसे बड़ी कैनाल जो है इसको इंदिरा गांधी कैनाल बोलते हैं। यहां पर हमने डांस खत्म किया है, डांस के सारे ताबड़तोड़ सवाल किए। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? कितना टाइम हुआ है अभी हमें? अभी लगभग एक घंटा कुछ ही मिनट हुए। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? हाँ या ना? अच्छा लग रहा है? बहुत सारे सवाल, कितने सवाल कर लिए होंगे हमने? पेजेस कितने हो गए हैं? लगभग लगभग हम लोगों ने 90 प्लस सवाल जो है अभी कर लिए। ठीक है, आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो ज़्यादा, लेकिन आप लोग लाइक का आपका फर्ज है कि लाइक करो ज़्यादा से ज़्यादा। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट आता है, where is the central drug research institute located in India? भाई भारत के अंदर सेंट्रल ड्रग इंस्टीट्यूट जो है वो कहां पर लोकेटेड है? जल्दी से आंसर लगाओ फटाफट। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा लखनऊ। नेक्स्ट देखते हैं, the traditional binding instrument called peena. अच्छा पीना छोटा सा ही ये वो तरंगनी जैसा बजता है, ये वाला ये पीना। Related which of the following state, किस स्टेट से बिलोंग करता है? जल्दी से एक बार आंसर लगाओ। करेक्ट आंसर रहेगा पैसा लो और पीना लो। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? मणिपुर रहेगा। अगला सवाल, मांड एक ट्रेडिशनल, ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि मांड कहाँ का डांस है। ठीक है, जल्दी से करेक्ट आंसर क्या रहेगा? मांड जो है राजस्थान का नृत्य है, थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था। नेक्स्ट देखिएगा, कौन सी city, city of music, music की सिटी जो है वाराणसी है। सारे यहाँ एकदम म्यूजिक से रिलेट कर रहे हैं सब लोग। ठीक है, क्लियर है सर? पीडीएफ कहाँ मिलेगी? यार इन सबकी पीडीएफ जो मैं तुम्हें करवा रहा हूं आपको मिलेगी जीएस वर्ल्ड के ऊपर। ये टेलीग्राम चैनल है जहां पे आपको फॉलो करना है, सारी की सारी पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कजरी डांस, कजरा मोहब्बत तो ऐसा नहीं है, कजरी है, फोक डांस है, रिलेट इनमें से किस राज्य से रिलेट करता है? तो बड़ा आसान सवाल है, करेक्ट आंसर रहेगा यूपी, याद रख लेना है। और अगर आपसे कजली का कजली, तो पंजाब की तरफ भी थोड़ा मूव करके देख लेना। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, डिवोशनल फोक सॉन्ग है जिकिर, इनमें से किस राज्य से? भाई इतने बढ़िया बढ़िया सवाल आज हम लोग कर रहे हैं, अगर इनकी प्रैक्टिस कर लोगे नंबर बढ़ेगा।
ठीक है, जल्दी से लगाओ, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? पूछा गया है जिकिर, करेक्ट आंसर में क्या लगाऊँ? आसान सा सवाल है, करेक्ट आंसर आएगा असम, याद रखो। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, in which of the following countries is Navanna festival ऐसो, नवना, नवना नया नया बना है, नया नया होगा, करेक्ट आंसर बांग्लादेश होगा, करेक्ट आंसर बांग्लादेश होगा। अगर आपको आज के सेशन में मजा आ रहा है तो आपको पता है कमेंट सेक्शन में क्या लिखना होता है, आपको लिखना होता है मजा। एक बार जल्दी से मुझे लिख के बताओ क्या सेशन में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, जल्दी से लगाओ, फटाफट से लगाओ भाई, मजा आ रहा है। एक बार आपको लिखना पड़ेगा मजा, मैं भी थोड़ा एनर्जेटिक फील करूं और ज्यादा। आहा, लिखो भाई जल्दी से, मजा आ ही रहा है, गुड गुड। चलो अब एक हम चलाएंगे सुपर मेल, जिसके अंदर हम पंद्रह सवाल एकदम ताबड़तोड़ तरीके से करेंगे। बहुत बढ़िया जी, क्वेश्चन देखते हैं भाई अगला। नेक्स्ट सवाल हमारे सामने आ गया, द फेमस अंतुरिम सेलिब्रेट किया जाता है। कितना खतरनाक सा सवाल लग रहा है यार, अंतुरिम सेलिब्रेट किया जाता है, कहां पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो मिजोरम में किया जाता है। देखो भाई बहुत बढ़िया बढ़िया सवाल है ये। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, इनमें से कौन सा त्योहार जो है फर्टिलिटी और बेटर फॉर्च्यून के लिए झारखंड में? कह रहे भैया एक तो फर्टिलिटी होती रहे बढ़िया और अच्छा जो है फॉर्च्यून हमारे सामने आए, कौन सा डांस होगा? जावा, सुहाराई है, सरहुल और करम है। करेक्ट आंसर में क्या लगाऊं जल्दी से? करेक्ट आंसर होगा भाई जावा, याद रख लो, बहुत प्यारा सवाल है ये, मतलब एग्जाम में आने वाले सवाल है ये वाला, मजा ही मजा, एग्जाम में आने वाले सवाल हैं ये, बिल्कुल वो वाले सवाल हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कट्टी बिहू, कट्टी बिहू असम के अंदर है, बिहू वाला नृत्य तो हमको याद रखना है, सतारिया हमको याद रखना है, बिहू याद रखना है, अगर कोई नट्टी पूछे हिमाचल याद रखना है, लेकिन ये कह रहे हैं किस पेड़ की पूजा? तुलसी की। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, with which of the following state is the Sao Jao festival associate करता है? साओ जाओ, सो जाओ कह रहा होगा। हाँ, जब ज्यादा हो जाती है ना तो आदमी कहता है भाई तू सो जा जाके, तेरी हो गई ज्यादा, कहाँ हो गई ज्यादा? गोवा में गए, गोवा में जाके ज्यादा लेगा, ज्यादा पी लेगा तो कहेगा भाई तू जाके सो जा, भाई ड्रामा मत कर, जाके सो जा, तू साओ जो यहीं से याद कर लो। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देख ले, क्वेश्चन है, फेस्टिवल है Sikrini celebrate in the month of February in the, पहली बात सिक्रीनी कौन सी ट्राइब है? अंगमी ट्राइब है। इनमें से किस राज्य से? भाई दो सवाल तो यहाँ पे बने बनाए हैं, ठीक है, बने बनाए हैं, जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर। करेक्ट आंसर रहेगा नागालैंड। इसे प्यार से मिनी हॉर्नबिल त्योहार भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
ठीक है, अगला सवाल देखिएगा, हेमिस। देखो हेमिस वाला जब मैं सुनता हूँ ना हेमिस, तो मुझे लद्दाख याद आ जाता है। पूछा गया सीचू फेस्टिवल बर्थ एनिवर्सरी किसका, तो याद रखना गुरु पदम संभवा का जो है ये मनाया जाता है। नेक्स्ट सवाल आओ, इनमें से कौन सा भारतीय नृत्य है? लाई हरोबा फेस्टिवल। ये लाई हरोबा मणिपुर है, एकदम याद कर लो, बहुत ज्यादा रिपीट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट, एली ई लियांग, सुनने में ही लग रहा है कि नॉर्थ ईस्ट का है, लेकिन मैंने ये दो तो स्टेट काट दिए, इन दोनों में डिसाइड करना है, करेक्ट आंसर लगाओ जल्दी से। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? तो भाई करेक्ट आंसर रहेगा असम, सीधा सीधा आंसर होगा। ठीक है, एली लियांग याद रखो। अगर वो डम्फी वाला भी तो असम में किया था ना। अगला क्वेश्चन देखोगा, which of the following festival not correctly match, सही से मैच नहीं है। अच्छा एक एक करके देख लो। छठ पूजा बिहार ठीक लग रहा है, दुर्गा पूजा वेस्ट बंगाल ये भी सही लग रहा है, बैसाखी ये पंजाब का है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? बी रहेगा, याद रख लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेसक। देखो भाई अभी याद रख लो, बेशक तुम कोई भी हो लेकिन गौतम बुद्धा के सामने नहीं टिक पाओगे, बेशक वेसक याद रख लेना। अगला सवाल है ऑथर ऑफ द बुक. अब अगला सवाल आ गया ऑथर्स के बारे में, एक एक नंबर के सवाल। फियरलेस गवर्नेंस, ये क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हो चुका है कि अब ना रिपीट करें तो ज्यादा बढ़िया है, इतनी बार रिपीट हो चुका है कि अब ना करें तो ज्यादा बेटर रहेगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, ठीक है, which of the following is not written by Munshi Premchand. Munshi Premchand ने लिखी, मालगुडी वाला आदमी है भाई, आर के बंदा। अगला सवाल, which of the following written by Kapil Dev, cricket my style, Haryana का ह्यूरिकेन है, क्रिकेट माई स्टाइल जो है इसकी किताब हो गई। नेक्स्ट सवाल देखें, अगला सवाल, who is the author of the book New India या कॉमन व्हील कहूं तो एनी बेसेंट एकदम करेक्ट है। न्यू इंडिया कह दो, कॉमन व्हील कह दो, उन्नीस सत्रह की पहली महिला कह दो इंडियन नेशनल कांग्रेस की, तो आंसर यही होगा। अगला सवाल, the celebrated novel the Godfather was written by, तो मारियो पुजो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ssc का, ये रिपीट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल आता है, who is the author of the book unhappy India. Unhappy India के भैया कौन है ऑथर, आपको आंसर लगाना है। बहुत ताबड़तोड़ क्वेश्चन कर लिया हम लोगों ने एकदम से। ठीक है, जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर क्या रहेगा। तो करेक्ट आंसर रहेगा लाला लाजपत रॉय, याद रखो करेक्ट आंसर रहेगा रॉय लिखा राय लिख देंगे। Who said I therefore want freedom immediately this very night before dawn if it can be had. अच्छा ये कह रहे मेरे को आजादी चाहिए, बस आज ही दे दो, मुझे दोबारा पूछनी भी नहीं है, तुमसे सुननी भी नहीं है, ये बात बोली है इनमें से किस व्यक्ति ने। भाई देखो ऐसी जो तगड़ी तगड़ी बातें हैं वो आम इंसान नहीं बोल पाएगा, इसके लिए चाहिए महात्मा गांधी जैसा एकदम तगड़ा बंदा। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा, ए रहेगा। अगला सवाल है author of the book Anand Math. Anand Math लगा दो भाई आंसर, ठीक है, क्या सही रहेगा? नहीं, आनंद मठ जब पूछा जाए तो इनका नाम नहीं आना चाहिए, इनका नाम आना चाहिए, ठीक है, गलती नहीं करनी है, गाना और लिखना फर्क है। अगला question, India wins freedom autobiography, किसकी ऑटोबायोग्राफी है? इंडिया विंस फ्रीडम, ठीक है, अबुल कलाम आजाद, याद रख लो। Next, who wrote the book Ramcharitra, Ram का चरित्र लिख दिया, किसने लिख दिया? आंसर लगाओ राम का चरित्र फटाफट से, आसान आसान सवाल, ठीक है, करेक्ट आंसर आएगा तुलसीदास, भूलना नहीं है, एकदम लिखना है। नेक्स्ट है, which freedom fighter was the author of the book an introduction of the dream land. कह रहे ड्रीम लैंड का इंट्रोडक्शन कर रहा हूं मैं। कौन कहता है कि भैया ड्रीम लैंड जो है मैं तुम्हें बताऊंगा, कौन आदमी कह रहा है? तो ये भगत सिंह कहता है कि भैया देखो मैं एहसास कराऊंगा तुमको कि ड्रीम लैंड कहाँ होना चाहिए, याद रख लोगे, डन। अगला सवाल देखते हैं, the religious text of the Jews, Jews का रिलीजियस टेक्स्ट टोरा, टोरो टोरो, तो टोरा से याद रख लेना, ये भी क्वेश्चन दो से तीन बार आ चुका है। अगला सवाल है, who compose the national anthem Jana Gana Mana. क्या मैं तुम्हें बता दूं? जल्दी से बता दो भाई, ये तुम ही बता देना, मैं नहीं बताऊंगा ये वाला सवाल तुम बता दोगे भाई, जल्दी से बताओ। Who composed, ठीक है, आंसर बता दो। रविंद्र भैया पे लगा दूं, who composed, A answer आ रहा है, धीरे धीरे आ रहा है, सुबह, ओके, बाकी बाकी या एक तो, एक तो मुझे लग रहा है तुम तुम ज्यादा थके हुए लग रहे हो, तुम तो मुझे ऐसा लग रहा है सो जाओगे अभी। The novel Post Office was written by again Rabindranath Tagore. Next सवाल, क्वेश्चन है, which of the following book written by Rabindranath Tagore. अच्छा, इन्हीं की सारी किताबें पूछोगे, बताओ भाई, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? रक्त करोबी। Next, my life my mission autobiography है किसने? ये बोला भैया मेरी जिंदगी है, अपने अपने मिशन है, मेरा मिशन तो यही है। नेक्स्ट आ जाओ, पंचतंत्र, पांच तरह के तंत्र है, किसने बताया? विष्णु भगवान ने बताया भैया मेरे पास सारे तंत्र हैं। नेक्स्ट आ जाओ, who is the author of the book adventure of the Sherlock Holmes. Sherlock Holmes की सारी चीजें I know, मैं तुम्हें बता दूंगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा जल्दी से? आर्थर कैनन डॉयल, आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who wrote Devdas. Devdas किसने लिखी है? तो शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, याद रख लेंगे। अगला क्वेश्चन है, who wrote the book the legend of Lakshmi Prasad. अच्छा, और और भाई ऑप्शन तो देखो कैसे हैं, ऑप्शन तो देखो कैसे हैं, जल्दी से बताओ। <laughs> डरा क्यों रही हो सर? डरना नहीं है, लड़ना है, लड़ना। करेक्ट आंसर जल्दी से बता दो, ठीक है।
Who is the author of Anna Karenina? Anna Karenina, ये अन्ना कैरीना ये कैसा नाम रख दिया भाई? ठीक है, जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर क्या रहेगा। जाग जाओ भाई, जाग जाओ, थोड़ा जाग जाओ, एक्टिव हो जाओ। लियो टोल्स्टॉय याद रखो, बहुत प्यारे प्यारे question. Adventure of Huckleberry Finn एक बुक है, इनमें से किसने लिखी? यार मैं कह रहा हूँ, सच बता रहा हूँ, इतने बढ़िया बढ़िया सवाल हम लोग कर रहे हैं ना कि पेपर में आने चाहिए। मार्क ट्वेन याद रखो। अगला सवाल है, author of the book Golden Threshold, ये क्वेश्चन पंद्रह बार रिपीट है कम से कम। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सरोजनी दीदी हमें करेक्ट आंसर लगाना है। नेक्स्ट सवाल, who among the following is the author of the book waiting for a visa? ये कह रहे हैं वीजा मिल जाए तो थोड़ा घूम ही आऊं, तो वीजा किसको चाहिए? बी आर अंबेडकर बोले भैया वीजा चाहिए मुझको, मुझे करने हैं इधर उधर जाके सब देशों में अलग अलग काम। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन है, who is the author of the novel God of Small Things? Arundhati Roy. कम से कम दस बार रिपीट हो गया सवाल, इतना क्वेश्चन रिपीट है ये वाला। नेक्स्ट देखें, who among the following is the author of the book Dollar Bahu? कैसी बहू चाहिए हमको? डॉलर वाली बहू चाहिए। कौन बोला, कौन बोला, कौन बोला? सुधा मूर्ति। ठीक है, अगला question, who among the following the author of the Being Gandhi? Being Gandhi ये किताब जो है किसने लिखी है? जल्दी से बताओ, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? पारो देवदास नहीं है, ये गांधी के लिए। Next, who is the author of the controversial novel Lajja? Lajja का कौन है? तस्लीमा नसरीन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इस बार का cgl का रिपीट सवाल है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं भाई, प्लीज फॉलो, जिसको लेना है प्लीज लीजिएगा। Who is the author of the book my master? My master, my master मतलब मैंने जब अपना मिशन खोला तो मेरे एक मास्टर जी थे, और करेक्ट आंसर क्या रहेगा? नरेंद्र दत्त, स्वामी विवेकानंद जी आपका आंसर होगा। Who is the author of the book Dream from my father? पापा का ड्रीम है, मैंने पूरा कर दिया, बराक ओबामा, याद रखिएगा। Next, in which of the following state is the Goncha festival? अरे भैया बस ऑथर वाले सारे सवाल निपटा दिए हम लोगों ने। ठीक है, अब जिस बच्चे ने लाइक नहीं किया सेशन को लाइक कर दो फटाफट, ठीक है, और इस क्वेश्चन का आंसर लगा दो। In which of the following state is Goncha festival celebrated? Goncha festival celebrate किया जा रहा है। करेक्ट आंसर कहां होगा? करेक्ट आंसर होगा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट सवाल देखा जाए, अगला क्वेश्चन है, in which of the following state of India is the Yaoshang festival celebrated? Yaoshang, ये नाम ही इतने खतरनाक है कि ऐसा लग रहा है पहली पहली बार पढ़ रहे हैं। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा मणिपुर। अच्छा, इसमें कितने सवाल है जो आप पहली बार पढ़ रहे हैं, कितने सवाल है जो पहली बार पढ़े होंगे?
कितने सवाल पहली बार पढ़ रहे हैं? नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है बेसागु फेस्टिवल एसोसिएट करता है भारत के किस राज्य से? बेसागु, करेक्ट आंसर लिखाइएगा, करेक्ट आंसर रहेगा असम। अब इसके बाद जो है हम लोग थोड़ा डिटेल अब क्वेश्चंस के ऊपर स्टडी करना शुरू करेंगे। अब मैं क्लासेस जो है यूट्यूब पे थोड़ा लेता रहा करूंगा, जिससे आप लोग और हम लोग हमेशा जुड़े रहें। अभी काफी टाइम से मैं क्लासेस नहीं ले रहा हूँ, but I will start. Dash is the harvest festival of the Kodava community of Coorg. ये कुर्ग वाला जब भी नाम सुनता हूँ मुझे कावेरी याद आती है। कावेरी कुर्ग डिस्ट्रिक्ट ब्रह्मगिरी हिल्स कर्नाटक से निकलती है। अब ये पूछा गया कि कौन सा हार्वेस्टिंग त्योहार जो है कुर्ग मनाया जाता है कम्युनिटी के द्वारा। करेक्ट आंसर मैं क्या लगाऊं? बहुत बढ़िया सवाल है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा पुटारी। एक्चुअल में सवाल बड़े दमदार हैं यार। In which of the following state of India is Nuakhai festival? Repeat repeat repeat, बहुत ज्यादा रिपीट। आंसर लगाओ, बिहार है, असम है, उड़ीसा है, तमिलनाडु होगा। करेक्ट आंसर जल्दी से लगाओ, बहुत सारे हैं, ठीक है, लेकिन याद करने हैं हमें। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Modhera dance festival is the annual cultural phenomena in the dash district of state. Junagadh, Gujarat का जूनागढ़, मेहसाना, अमरेली और आनंद। इन सब की पीडीएफ जो है आप लोगों को मिलेगी, तो आपको घबराना नहीं है। इन सब की पीडीएफ आपको या तो at the rate D Sharma zero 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 three पर मिल जाएगी या जीएस वर्ल्ड पर मिल जाएगी। तो प्लीज ये पीडीएफ तो जरूर पढ़िएगा। जो बच्चा रिकॉर्डेड सेशन बाद में भी देख रहा होगा पीडीएफ से जरूर पढ़िएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिएगा। नेक्स्ट है चितियारी विहार एक फेस्टिवल है, इनमें से किससे रिलेट करता है? जैन, सिख, हिंदू और बुद्धिस्ट। जो भी आपका आंसर हो ताबड़तोड़ लगाना, करेक्ट आंसर रहेगा बुद्धिस्ट। बुद्धिस्ट का जन्म याद रख लो, लुम्बिनी कपिलवस्तु वाला याद रखना है लोकेशन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें। Next, Madurai situated on the bank of which of the following river. चलो नदियां आ गई भाई, अब थोड़ा नदियों पे हम घमासान करते हैं। करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर रहेगा वैगई रिवर। ये क्वेश्चन तो मजेदार रहते हैं। देब्रूगढ़ किस नदी के किनारे सिचुएटेड है? ब्रह्मपुत्रा, यमुना, झेलम, महानदी। भाई बिल्कुल आसान सवाल, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ब्रह्मपुत्रा, याद कर लो, ये तो आसान सवाल है। नदियां तो एकदम बह के तैर के निकल जाएंगे, सिर्फ डांस ट्राइब ये वाले थोड़ा मुश्किल लगता है। सुब, Jamshedpur situated on the bank of which river? Subarnarekha, Pina, Krishna, Beas. Correct answer क्या रहेगा? सुबर्ण रेखा लगा दो, एकदम से करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन आ गया, वैदिक सिविलाइजेशन के अंदर भारत के अंदर फ्लोरिश किया किस नदी के किनारे? तापी, नर्मदा, गोदावरी थी नहीं इतनी, तो सरस्वती आंसर याद रखना है। वैसे अगर ये भी ना हो तो हम लोग जनरली बात करते हैं इंडस वाला तो इंडस का नाम लेते हैं, ये वैदिक पूछो तो सरस्वती का नाम लेंगे।
Which of the following river form the Dhuandhar? एक होता है दुग्ध सागर, एक होता है धुआंधर। कहां पर? नर्मदा के किनारे। कहां पर? नर्मदा के किनारे। नर्मदा पे इंदिरा सागर, सरदार सरोवर डैम इसी के ऊपर है। नेक्स्ट सवाल, the mission of the Ramsar convention is to conserve. Ramsar के बारे में बात करते हैं, 1974, भारत के अंदर 1982, वेटलैंड के ऊपर काम करता है। कौन सा होगा? वेटलैंड, दलदल टाइप का, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, रिवर गिरी एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है, इनमें से किसकी? यमुना की है। यमुना किसकी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है? गंगा की। गिरी की ट्रिब्यूटरी यमुना है, मतलब यमुना गिरी की ट्रिब्यूटरी है, और यमुना की सबसे बड़ी टोन्स है, टोन्स ना हो तो चंबल होगा। नेक्स्ट सवाल, पिलग्रिमेज साइट दिया है नासिक, त्र्यंबक और Bhadrachala, on the bank of which, ये त्र्यंबक से ही क्लियर हो गया, त्र्यंबक, त्र्यंबकेश्वर, नासिक, गोदावरी का है, ठीक है। साउथ की सबसे बड़ी नदी गोदावरी है, साउथ की बूढ़ी गंगा इसे ही बोला जाता है, वृद्ध गंगा इसे ही बोला जाता है। हुंड्रू फॉल, ये पेपर में सवाल आ चुका है, हुंड्रू फॉल किस राज्य के अंदर है? क्वेश्चन आया था तो आंसर था झारखंड। और किस नदी पर है तो आंसर आएगा सुबर्ण रेखा। सुबर्ण रेखा एंड कहां होती है? एंड होती है उड़ीसा के अंदर। ये सब याद रखो बच्चों वाले सवाल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौन सी रिवर राइज करती है? माऊ डिस्ट्रिक्ट, माऊ डिस्ट्रिक्ट चंबल से निकल रही है ये वाली चंबल, ठीक है, याद रखोगे हाँ या ना, ठीक है। सर cgl मेंस के लिए पर्याप्त है? पढ़ते रहो यार, पढ़ते रहो, एक वीडियो से तो पेट नहीं भरेगा, लेकिन काफी सारे वीडियो अगर करते रहोगे तो हाँ फायदा तो है ही। अगला सवाल, कोटेश्वर हाइड्रोइलेक्ट्रिक, ये कोटेश्वर वही है जहां टेहरी के ऊपर बना हुआ बांध, कौन सा? भागीरथी। टेहरी भी तो भागीरथी फिर है, कोटेश्वर भी भागीरथी के ऊपर है। करेक्ट आंसर सी रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लूं मैं, नेक्स्ट सवाल देखें, लोहित रिवर ट्रिब्यूटरी है, जब तक लोहित ब्रह्मपुत्रा से नहीं मिलती उसका नाम होता है सिहांग, लोहित मिलने के बाद उसका नाम ब्रह्मपुत्रा पड़ता है, तो याद रख लेना आंसर लोहित रहेगा। नेक्स्ट आ जाओ, द रिवर दामोदर, ब्राह्मणी और कैरिकई ओरिजिनेट, ठीक है, ये दामोदर नाम आ गया ना तो आंसर क्या रहेगा? झारखंड रहेगा, वैसे ही पता चल जाएगा, लेकिन आपको बाकी भी याद है, ब्राह्मणी उड़ीसा में खत्म होती है, कैरकई याद है सुवर्ण रेखा के साथ फॉलो करती है, दामोदर हुगली की ट्रिब्यूटरी है, ये इंपॉर्टेंट नदियां हैं, प्लीज रिमेंबर it, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, इमाम गांव एक इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है, किस नदी पर सिचुएटेड है? आंसर रहेगा गॉड, और गोड जो है ये इसकी ट्रिब्यूटरी है, ट्रिब्यूटरी ऑफ गोड। ये सारी नदियां कहां पर है? महाराष्ट्र की नदियां हैं। करेक्ट आंसर गोड रहेगा। बहुत अच्छा सवाल है, मतलब पुराना नहीं है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन लगा लेना इसे। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, which of the following river from Kunchikal waterfall in Karnataka? Kunchikal Varahi river, Karnataka location याद रखो, झरने का नाम याद रखो, ठीक है। जैसे सारावती जोग फॉल वाला सवाल आता है, जैरोसोपा महात्मा गांधी, ऐसी कुंचिकल वाला बहुत बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, on which of the following river in Pakistan, ये पाकिस्तान वाला हम देख लिया, इंडस, कौन सा डैम है? दियामार बाशा डैम, सीधा याद रखो।
सीधा याद रखो, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देख लिया जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which state of India does, अब अब फॉल आ गए, अब झरने आ गए, इन झरनों के ऊपर थोड़ी पकड़ बना के रखिएगा, ये सवाल एक्चुअल में बहुत बढ़िया सवाल है, ठीक है। जितने झरनों वाले सवाल हैं मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपने पहले नहीं किए होंगे, मतलब अच्छे वाले सवाल है, ठीक है। In which state of India does Weinia fall located, अभी वीनिया सवाल पूछा गया, पता आंसर क्या रहेगा, मेघालय के अंदर। पहला क्वेश्चन इसके सामने लिख रहा हूं मैं, इंपॉर्टेंट है। दूसरा सवाल देखो, in which of the following state is the Sirki waterfall located. Again question बहुत दमदार, सिरकी पूछा गया, सिरकी, करेक्ट आंसर रहेगा Arunachal Pradesh. Again very very important question. Next, Athirappilly water, पल्ली पल्ली आ गया तो नहीं साउथ की तरफ देख लूं मैं इसको, साउथ की तरफ देख लूं तो करेक्ट आंसर पूछा गया, आंसर क्या रहेगा, केरला के अंदर है। Again very very important question. Next सवाल, बगसू झरना जो है इनमें से भारत के किस राज्य के अंदर है? बगसू, भैया बिल्कुल याद रख लेना, इंपॉर्टेंट सवाल, आंसर होगा और हिमाचल प्रदेश, आपको याद रखना है। नेक्स्ट आएगा टाइगर फॉल किस नदी पे, टाइगर फॉल पूछ रहा है कि किस नदी पर होगा। अगेन सवाल एकदम ताबड़तोड़, करेक्ट आंसर क्या रहेगा, उत्तराखंड जो होगा correct answer, important question. Next, Kakolat झरना इनमें से किस राज्य के अंदर? अगेन बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, जितने मैंने झरने बताए हैं एक एक सवाल एग्जाम में आने लायक है और आएगा भी, करेक्ट आंसर आएगा बिहार। जितने आज तक आपने झरने पढ़े उनमें ऐड कर लो इन्हें। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है पांडव काडा झरना भारत के किस राज्य से बिलोंग करता है? महाराष्ट्र, झारखंड, कर्नाटक और तमिलनाडु। करेक्ट आंसर क्या रहेगा भाई, याद रख लेना महाराष्ट्र के अंदर होगा। अगेन बड़ा इंपॉर्टेंट है। शिवा समुद्रम, ये क्वेश्चन रिपीट है, कावेरी रिवर के ऊपर है, कर्नाटक जो आंसर रहेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट तो है। नेक्स्ट देखिएगा, in which of the following state Rowa wildlife sanctuary located. झरने जितने बताए भाई, एक्चुअल में बता रहा हूं यार, सच में मैं चाहे पेड क्लास करा लूं, कुछ भी क्लास करवा लूं, ये झरने बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं पेड भी कराऊंगा इनको मैं इंक्लूड करूं वहां पे भी। इन झरनों को प्लीज याद कर लीजिएगा, लिख लो इसको कहीं भी साइड में लिख लो, दो पेज पे लिख लो, जो आप नोट्स बनाते हो उसमें लिख लो, लेकिन ये झरने नहीं छोड़ने, ठीक है। चलो ओके ओके, चलो नेक्स्ट सवाल देखिए। अगला क्वेश्चन है, in which of the following state is the Rowa wildlife sanctuary situated. ठीक है, बताओ रोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पे लोकेट करती है? करेक्ट आंसर दीजिएगा, करेक्ट आंसर रहेगा त्रिपुरा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? त्रिपुरा। भाई वाटरफॉल में मजा आया कि नहीं आया?
ठीक है गुलशन मेरे भाई क्या हो गया आजकल पैसे लूटने के लिए यूट्यूब पर? अच्छा चलो ठीक है, थोड़ा एक्सप्लेन भी करो भाई। मैं फिर से कह रहा हूँ एक्सप्लेन वाली क्लास हम लोग तसल्ली से रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर जितने सवाल हैं अगर मैं सबको एक्सप्लेन 200 के आसपास क्वेश्चन है तो वो ज़्यादा लंबी क्लास हो जाती है। लेकिन मैं टॉपिक वाइज चीज़ें लेकर आऊँगा, उसको मैं एक्सप्लेन करूँगा ताकि हम लोग आराम से उसको समझें। ठीक है, ओके भाई। चलो अगला क्वेश्चन देखूं मैं, नेक्स्ट सवाल, in which of the following state is Buxa. अगर तुम ये कहोगे कि सर क्वेश्चन और आंसर तो हम बुक में पढ़ लेंगे ना, लेकिन बुक में ना तो हमारी वो कंसंट्रेशन रहेगी, और एक घंटे डेढ़ घंटे के अंदर मैं दो सौ ढाई सौ सवाल बुक में भी नहीं पढ़ रहा हूँ, ठीक है, तो कम से कम यहाँ तुम मेरे साथ वो दो सौ ढाई सौ सवाल रिवाइज कर सकते हो, ठीक है, जिसके अंदर मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि क्या चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन सी चीज़ बहुत ज़्यादा रिपीट हो रही है। ठीक है, जैसे भी ये सवाल है, ये बक्सा नेशनल पार्क, ये बहुत ज़्यादा रिपीट तो नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। जितने भी नेशनल पार्क हैं उनको आप अच्छे से याद करेंगे तो फायदा होगा। अब जैसे ये सवाल आ गया, पूछा गया है, अब देखो सबसे पहला क्वेश्चन है इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 एग्जाम का सवाल है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 एग्जाम का, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी 2002 एग्जाम का, wild life protection act 1972 exam का। तो ये चार क्वेश्चन है, ये एक नहीं है। अब पूछा क्या है, ये पूछा गया है कि क्या एम रखा गया है, एक्ट जब बनाया गया था इलीगल ट्रेड वाइल्ड लाइफ का रोकना है, तो ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ध्यान रखिएगा इसके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये चार सवाल इनको आप ध्यान रखना है। ठीक है, आगे चलूं मैं, नेक्स्ट सवाल देखो, क्वेश्चन आ गया, Dandeli wild life sanctuary located which of the following state. मैं बस अभी खत्म करने के बाद तुमसे ही बात करूंगा। धंधेली, जल्दी से तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ठीक है, करेक्ट आंसर रहेगा कर्नाटक। क्या रहेगा? कर्नाटक, मुझे याद रखना है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इनमें से कौन से राज्य के अंदर कियोलादियो घाना नेशनल पार्क, ये क्वेश्चन रिपीट है भाई, बहुत ज्यादा बार रिपीट है। कियोलादियो, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? राजस्थान रहेगा, बहुत रिपीट सवाल है। In which of the following state Raja ji, Raja ji कहां पर है? उत्तराखंड के अंदर है, रटो, याद करो। नेक्स्ट सवाल, मोहम्मद गोरी, अभी कुछ एक बेटर वाले क्वेश्चन, मैंने कोई टॉपिक छोड़ा नहीं है जो मुझे लगता है कि एग्जाम में आ सकता है, वो सारे टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। मोहम्मद गोरी जो है डिफीट किया जाता है ग्यारह सौ इक्यावन में, किसके द्वारा? पृथ्वीराज चौहान के द्वारा या पृथ्वीराज चौहान थर्ड के द्वारा। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो है चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में लड़ी जाती है, सेवनटीन सिक्सटी वन में लड़ी जाती है अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच में। नेक्स्ट आता है when was battle of Tukaroi, ये बंगाल के राजा और मुगलों के बीच में लड़ाई होती है 1575।
Who was defeated Maharana Pratap in the battle of Haldi Ghati 70 1576, ये आप याद रखेंगे, और अकबर और मान सिंह याद रखेंगे। बैटल ऑफ दियोरई औरंगजेब 1659 के अंदर ही लड़ाई होती है, और दारा शिकोह शाहजहां के दोनों बेटे इनके बीच में। बैटल ऑफ सवाली अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच में 1612 में होती है, याद रखिएगा बैटल ऑफ सवाली बहुत important question. Which gas in solid, चलो बैटल वाले क्वेश्चन भी देख लिए, ये कुछ एक इंपॉर्टेंट सवाल है बैटल वाले जो आपको कर रहा है, ठीक है। टाइम पास करता है केवल, भैया सवाल पूछो जरा गुलशन भाई, क्या क्या पूछना क्या चाह रहे हो? देखो अगर किसी को लगता है कि टाइम वेस्ट हो रहा है तो क्लास छोड़ सकता है, किसी को रिवीजन करनी है तो मेरे साथ रिवीजन कर सकता है, ठीक है। सब ऑप्शन आपके पास ना, यूट्यूब आपका है, कोई ज़बरदस्ती कोई थोड़ी किसी को रोक सकता है, ठीक है। इससे फास्ट रिवीजन आप नहीं कर पाओगे, मान लो मेरी बात। ये सबसे बढ़िया तरीका है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने का। Static GK का अगर मैं पूरी वीडियो बना लूँ तो भैया एक दिन लग जाएगा, इतने पूरा वीडियोज अगर हम बनाते हैं, ठीक है। तो सवाल ये पूछा जा रहा है, अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये केमिकल नेम है और केमिकल नेम से इस बार cgl के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। गुलशन भाई सवाल पूछो, क्या समस्या है, तो फिर सवाल से फिर हम आगे बढ़े, है ना। अब पूछा गया है सॉलिड स्टेट में ड्राई आइस बोला जाता है किसको? कार्बन डाइऑक्साइड को। रिपीट क्वेश्चन इस बार के cgl का भी। अगला सवाल है, इनमें से कौन सी गैस को लाफिंग गैस कहते हैं? नाइट्रोजन ऑक्साइड, बिल्कुल आसान सवाल। कार्बन मोनोऑक्साइड ब्लड में सबसे ज्यादा घुलता है, ये भी हमें याद रखना है। अगला क्वेश्चन है बेकिंग, बेकिंग का मतलब बाई, बेकिंग का मतलब बाई, बाई कार्बोनेट, बाई नहीं तो हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, याद करो। अगला क्वेश्चन है कैल्शियम सल्फेट डाई, डाई का मतलब वाटर के दो कंटेंट है, मतलब टू एच टू ओ है, और टू होता है तो जिप्सम होता है, हेमीहाइड्रेट होता है तो पीओपी होता है, plaster of Paris. Next methane gas को हम मार्श गैस बोलते हैं, सी एच फोर, इसी को कई कई जगह पे गोबर गैस के रूप में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलो आगे चलें, नेक्स्ट सवाल देखें। अगला question, which of the following is known as Epsom. ये जो इप्सम होता है परगेटिव होता है, जब आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाए तो इप्सम सॉल्ट दिया जाता है। आंसर होगा M G S O four magnesium sulphate, सही है। अगला सवाल, what is the chemical name of oil of vitriol? Oil of vitriol, blue vitriol, red vitriol, ये लगातार क्वेश्चन आया हुआ था, तो पूछा गया ऑयल, ये किंग ऑफ केमिकल्स है, सल्फ्यूरिक एसिड आपको याद रखना है, king of chemical sulphuric acid, ठीक है। अगला सवाल, which of the following is the chemical formula of nitre. अगर इसके सामने लिखा होता ना चिली तो सोडियम होता, चिली सोडियम, अगर ये नहीं है तो होगा पोटेशियम नाइट्रेट, ठीक है, के एन ओ थ्री आपको याद रखना है। अगला एक्वारीजिया, एक्वारीजिया का रेशो जो होता है, देखो एच सी एल H N O three, जहां पे थ्री होगा यहां पे होगा, यहां वन है तो यहां पे होगा, ये क्रॉस करके चेक कर लेना। अगर पेपर में उल्टा पूछ ले, ये आगे पूछे एच सी एल पीछे पूछे तो रेशो भी बदल जाएगी। वैसे इस हिसाब से रेशो जो है थ्री रेशो वन होगा, मतलब याद रख लें, क्रिस क्रॉस करना है, क्रिस क्रॉस करना है। सही पढ़ाता तो लाइव वॉचिंग नंबर, ठीक, बहुत बहुत गजब बात कह रहे हो। अगर मैं तुम्हें लाइव वॉचिंग काउंट बता दूं ना, ठीक है, तो जो टीचर बहुत अच्छा भी नहीं कराता उसका भी लाइव काउंट बहुत ज़्यादा होता है। इस लाइव काउंट से कोई डिफाइन नहीं होता अच्छी चीज़ों का, ठीक है। तो लाइव काउंट से कोई डेफिनेशन ही नहीं है कि क्या पढ़ा रहे हैं और क्या पढ़ रहे हैं, ठीक है। मेरे को तो समझ ही नहीं आ रहा है गुलशन class में टाइम वेस्ट कर क्यों रहा है भाई तू, पंद्रह बीस मिनट से तू ही अटका हुआ है, छोड़ दे class, बढ़िया रहेगा, है ना, टाइम बचाओ, टाइम बचाओ, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट सवाल आता है, what is the chemical name of blue vitriol. अब ब्लू विट्रोल वाला सवाल आ गया, ठीक है, ब्लू विट्रोल, तो आंसर क्या होगा, ये ब्लू वाला है तो कॉपर लगा दो, कॉपर सल्फेट आंसर होगा, सी यू एस ओ फोर आपको याद रखना है, ये करेक्ट होगा। अगला सवाल, सॉर टेस्ट ऑफ कोका कोला, जब हम कोका कोला पीते हैं तो एक कड़वापन सा आता है, कौन सा एसिड होता है, तो आंसर होगा फॉस्फोरिक एसिड होगा, याद रख लो, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, which of the following gas is used in manufacture vanaspati ghee. वनस्पति घी चाहिए, किसका यूज करेंगे, हाइड्रोजिनेशन होता है, हाइड्रोजन का इस्तेमाल करेंगे, हाइड्रोजन का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, ठीक है। कोई परेशान नहीं होना, कोई बात नहीं, कोई आदमी फ्रस्ट्रेट होता है तो घूमता है, कोई परेशान नहीं है। अगला सवाल, नेक्स्ट सवाल, और मैं इसका सिंपल सा एक आंसर दूं, मेरे पास अगर किसी बैच में कम बच्चे भी है ना, तो सिलेक्शन रेट उनसे बहुत ज़्यादा है जो हज़ारों या लाखों बच्चे पढ़ा रहे हैं। एक बार जाके देखना, एक बार डाटा पूछना, मेरे से पर्सनल मैसेज आया, मैं तुम्हें डाटा शेयर करूंगा कि कितने बच्चे जो हैं सिर्फ हमसे पढ़ के सेलेक्ट हुए हैं, समझ रहे हो बात। तो सिलेक्शन रेट से फर्क पड़ता है, भीड़ से फर्क नहीं पड़ता, समझ रहे हो, ठीक। आओ जरा क्वेश्चन है, which of the following substance is commonly used as preservative in food. Food के अंदर प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल किया जाता है, सोडियम बेंजोएट, ये हमें याद रखना है, ठीक है। तो आज हम लोगों ने बहुत सारे सवाल किए, बहुत सारे का मतलब एक्चुअल में बहुत सारे, लगभग 200 सवाल किए। नो डाउट लाइव काउंट ऊपर नीचे रहता है, कोई बात नहीं, लाइव काउंट से कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो बच्चे पढ़ें कम से कम उनको चीज़ें अच्छे से मिले, ठीक है। तो आज की पूरी class लगभग 190 प्लस क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं, और कितना टाइम हो, लगभग एक घंटा चालीस मिनट या पैंतीस चालीस ऐसे कुछ हुआ होगा, एक घंटा तरतालीस मिनट हुए हैं।
तो इन क्वेश्चंस को जब आप रिवाइज करेंगे तो इनको अच्छे से रिवाइज करना। अब मैं इनकी डिटेल वीडियो जो है बहुत जल्दी लेके आऊँ, जिसमें इन टॉपिक को लेकर हम लोग तोड़ेंगे और इनको समझने की कोशिश करेंगे कि ऑप्शन से कैसे क्वेश्चन और बन सकते हैं। सिर्फ आज की स्टैटिक की क्लास एक रिवीजन क्लास है, ठीक है, तो इसको रिवीजन पर्पस के लिए आप इजीली रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल होगा सर, ठीक है, बहुत बढ़िया जी। तो आपको at the rate D Sharma zero three zero यहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी, या जीएस वर्ल्ड पर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी आफ्टर the class, ठीक है। तो यहाँ पर पीडीएफ आपको मिलेगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। मुझे बहुत मजा आया, ज़्यादा कम से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन मुझे बहुत मजा आया। बहुत दिन बाद आज क्लास लिया, थोड़ा लंबा क्लास लिया। अब मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब पर क्लास भी लूँ, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए इतना ही। बाय एंड टेक केयर। ध्यान रखिए, मन लगाकर पढ़िए, और यही टाइम है, फालतू लोगों से बचें, पढ़ाई में ध्यान लगाए। कौन क्या कह रहा है ना मुझे फर्क पड़ता ना आपको फर्क पड़ना चाहिए, बस आप लोग लगे रहें और मैं एक बढ़िया बढ़िया कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाता रहूँ, ठीक है। चलिए, bye and take care and best of luck. ये पाँच महीनों के लिए रोज ऐसे चल रहा है जैसे एग्जाम हो, ठीक है। अगर कोई बच्चा फाउंडेशन बैच करना चाहता है फॉर cgl 23 के लिए, तो प्री प्लस मेंस का बैच मंडे से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए अगर किसी का मन है तो, अगर वो करना चाहता है पूरा बैच मेरे साथ, ठीक है। अगर आपको देखना है कि क्लासेस कैसे, तो यूट्यूब पर आप जाके देख लेना कि कैसी क्लासेस है। टेलीग्राम बच्चों से पूछ लेना कि क्या कुछ है, ठीक है। बाकी बाय एंड टेक केयर, ध्यान रखो। बेस्ट।